हेलो बच्चे पार्टी, welcome to Doubtnut. कैसे हैं आप सब? यस I know आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि मैं कैसे कह सकती हूँ, तो भाई आप लोगों के कमेंट्स देख के मैं कह सकती हूँ कि आप पढ़ाई कर रहे हैं अच्छे से। तो बच्चा पार्टी, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम बात कर रहे थे अपने अपने बायोलॉजी के चैप्टर्स के बारे में। हम्म तो आज हमारा कौन सा चैप्टर है? दूसरा चैप्टर है, because पहला चैप्टर हम लोग ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं। ठीक है, कौन सा था पहला चैप्टर? जीव जगत। ठीक है, जहां पर हमने जीव जगत के बारे में बहुत सारी बातें करी थी। आज हम बात करेंगे अपने चैप्टर टू के बारे में, जो है जीव जगत का वर्गीकरण। ठीक है, इसका छोटा सा परिचय लेंगे, इंट्रोडक्शन लेंगे आज हम। ओके, तो बच्चा पार्टी, आगे बढ़ने से पहले जल्दी से रिकैप लेते हैं, और रिकैप किसी की रिकैप की हेल्प से हम बात करते हैं कि भाई हमें आज एक्चुअली पढ़ना क्या है। तो हमने वहां पे बात करी थी जीव जगत की, है ना? वहां पे क्या बात करी थी हमने? जीव जगत की। ये रहा हमारा जीव और ये रहा जगत। ठीक है, हमने वहां पर बार बार वर्गीकरण, वर्गीकरण, वर्गीकरण और वर्गीकरण के बारे में बात कर रहे थे। ठीक है, हम क्या बात कर रहे थे? वर्गीकरण के बारे में बहुत बार आया। ठीक है, वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन, हम्म किसी चीज को किसी चीज से अलग करना। ठीक है, अब ये जो वर्गीकरण है तो इसके बारे में हम इस चैप्टर में बात करेंगे कि भैया जीव जगत में वर्गीकरण क्या है। ठीक है, जीव जगत का वर्गीकरण। ठीक, तो हमने अभी तक क्या देखा था कि भाई जीव जगत के बारे में बात की थी अब से अब तक कि हम सभी जानते हैं कि जीव जगत में वर्गीकरण हम लोगों ने देखा था। हम्म तो क्योंकि इतने सारे जीव हैं इस पृथ्वी के ऊपर, हम्म बहुत सारे जीव हैं, तो सोचिए कि उनमें कितनी विभिन्नता होगी, कितना वो एक दूसरे से अलग होंगे, राइट? तो इसी अलग होने की वजह से उनको अलग भाग या जगत में रखा जाता है। उनमें विभिन्नता होने की वजह से ही, उनका वर्गीकरण होने की वजह से ही उनको भाग या जगत में रखा जाता है। ठीक है, ओके। अब हम जानते हैं कि इस अर्थ के ऊपर बहुत सारी जैव विविधता पाई जाती है, बायोडायवर्सिटी पाई जाती है। ठीक है, तो इस जैव विविधता के कारण जितने भी जीव जंतु हैं सब एक दूसरे से बहुत अलग है, है ना? और सबके नाम याद रखना इतना आसान नहीं है। तो उसके लिए हमने क्या किया था, द्विनाम पद्धति दी थी। ठीक है, कि भैया जी ये द्विनाम पद्धति है, इसका यूज करो और इनका नाम रख दो।
ठीक है, यही सुना था हमने वहां पे, यही याद किया था। लेकिन यहाँ पर हमें उनका नाम नहीं रखना है, हमें उन्हें एक दूसरे से अलग करके अलग-अलग कैटेगरीज में रख देना है कि भाई ये इस बेसिस पे इस कैटेगरी में है, ये इस बेसिस पे इस कैटेगरी में है और ये इस बेसिस पे इस कैटेगरी में है। हमें ये काम करना है यहाँ पे, ठीक है। अब जब सारे जीव एक दूसरे से अलग है तो उनके नाम अलग हैं। हम्म, लायन का अलग है, फ्रॉग का अलग है, लोटस अलग था, ठीक है, मैंगो अलग था, सबके नाम अलग अलग थे, है ना। किसी का नाम सेम नहीं था और कोई कंफ्यूजन भी नहीं था कि मैंने जो है लॉयन का जो नाम था वो मैंगो को दे दिया, नहीं किया था ना, राइट। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि भैया इसके जो गुण हैं वो इससे मैच कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो वरना इसको हम एक ही कैटेगरी में रखेंगे, वरना इसको हम दूसरी में रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर उनके गुणों के आधार पर, उनके नामों के हिसाब से, ठीक है, उनको हमें क्लासिफाई करना है। तो चलिए बिना समय गवाए हम बात करते हैं अपने चैप्टर के मेन पॉइंट्स की। एक जल्दी से छोटा सा ओवरव्यू ले लेते हैं कि भैया जी आज हमको पढ़ना क्या है, आज से मतलब इस चैप्टर में हमको पढ़ना क्या है। तो भैया जी हमारा ओवरव्यू है, हम बात करेंगे जीवों का वर्गीकरण, ठीक है, जीवों का वर्गीकरण करेंगे लेकिन उनके आधार के ऊपर, उनके बेसिस पे कि भैया ये गुण इन दोनों में मैच हो रहे हैं इसलिए इनको हम एक ही एक ही ग्रुप में रखेंगे, और नहीं होंगे तो अगले ग्रुप में शिफ्ट कर देंगे, अगले से भी नहीं होंगे तो अगले में और अगले में, ऐसे जिसमें मैच करेंगे उसमें डाल देंगे, ठीक है ना। ओके, फिर ये सब पॉइंट्स है इस चैप्टर के जो हम जल्दी जल्दी कवर करेंगे, ठीक है। इन सब पॉइंट्स में भी छोटे छोटे पॉइंट्स हैं अंदर, उनको भी साथ साथ हम कवर करते चलेंगे। कौन से हैं ये? द्विजगत प्रणाली, पांच जगत प्रणाली, वायरस, वायरॉइड और लाइकेन, ये मेन हेडिंग्स हैं, ठीक है। सब हेडिंग्स हम इसके साथ साथ कवर करते चलेंगे। तो बच्चा पार्टी अपनी सीट की बेल्ट को कस के बांध लीजिए, बिकॉज आपको अब इस लेक्चर में कहीं उठ के नहीं जाना है, यहीं पर रहना है और अच्छे से समझना है, ठीक है। देखो बच्चा लोग, अगर आप लोग बीच बीच में बातें करोगे ना तो आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको माइंड इधर उधर नहीं करना है, कॉन्सेंट्रेट करना है, आपको समझना है। और जो बच्चा आज पहली बार क्लास में आया है, ठीक है, तो प्लीज आप लोग भी अच्छे से पढ़िए। और कोई अगर चीज पहले चैप्टर से रिलेटेड है आपको समझ में नहीं आ रही है तो प्लीज जाके पुरानी वीडियोस के लिंक देख लीजिए, ठीक है, पहले चैप्टर की आपको मिल जाएंगे बहुत इजीली, वहां से हेल्प लीजिए और उन चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। ओके, फिर आप इनको कोरिलेट कर सकते हैं। हम्म, चलो बच्चा लोग अब आगे बढ़ते हैं हम और सबसे पहले बात करते हैं वैज्ञानिक मापदंड की, ठीक है। तो जी हमारे जो साइंटिस्ट थे, क्या नाम था उनका? अरस्तु। क्या नाम था उनका? अरस्तु।
हमारे मिस्टर अरस्तु, इन्होंने क्या किया था? सरल आकार की, ठीक है, सरल आकार की, आकार की लक्षणों पर, लक्षणों पर आधारित जंतु और पादपों को वर्गीकृत किया था। हम्म, जंतु और पादपों को वर्गीकृत किया था, ठीक है। ये सबसे पहले अरस्तु जी थे जिन्होंने प्रपोज किया था कि भाई सरल आकारिकी के लक्षण देख के कि इन दोनों के जो क्या है शेप है वो बहुत इजी है, सिंपल है, ठीक है, इसलिए इन दोनों को एक ही कैटेगरी में डाल देते हैं। मतलब ये दोनों चीज आप सोचो जो कि एक दूसरे से बहुत अलग हैं, इनको एक ही ग्रुप में डाला था अरस्तु जी ने, सिर्फ किस बेसिस पे कि भाई इनको पढ़ना बहुत आसान है, ये सरल आकार की के हैं, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि भाई ठीक है, सरल आकार के लक्षणों के आधार पर इन दोनों को हम क्या कर रहे हैं, वर्गीकृत कर रहे हैं। और उन्होंने क्या किया, सरल आकार के लक्षणों के हिसाब से एक ग्रुप तो ये बनाया और एक ग्रुप ये बनाया। ऐसे समझो दो ग्रुप हो गए, वन टू, ठीक है। तो जितने भी जंतु थे, चाहे वो कोई सा भी हो, उन्होंने इसमें डाल दिया, किसमें, एनिमिलिया में, ठीक है। जितने भी जंतु थे, जितने भी जानवर थे, वो सब किसमें आ गए, एनिमिलिया में आ गए। और जितने भी पादप थे, ठीक है, जितने भी पेड़ पौधे थे, वो किसमें आ गए, इसमें आ गए, किसमें, प्लांटी में। तो हमारे अरस्तु जी ने दो ग्रुप दिए थे, पहला था एनिमेलिया और दूसरा था प्लांटी। ये दो ग्रुप इन्होंने दिए थे कि जितने भी जानवर है सबको इसमें डाल दो और जितने भी प्लांट हैं इसमें डाल दो। क्यों? उन्होंने सोचा कि जितने भी जानवर है सबकी शेप और साइज तो एक सी होगी और जितने भी प्लांट्स हैं सबका शेप और साइज एक सा होगा, स्ट्रक्चर मतलब, ठीक है, सब एक सा होगा। तो उन्होंने इन दोनों में उनको डिवाइड कर दिया, पहला और दूसरा, ठीक है। तो इन्होंने एनिमेलिया में क्या डाले, इसमें एनिमा और एनइमा, ठीक है, एनईमा।
ओके, तो उन्होंने ये किया, ठीक है। अब प्लांटी में उन्होंने क्या रखे भाई? शाक, शाक रखा उन्होंने, ठीक है, फिर झाड़ी, ठीक है, और फिर वृक्ष। तो भाई उनके हिसाब से ये एक था खेल सारा कि भैया एनिमिलिया में एनिमा और एनिमा और प्लांटी में शाक, झाड़ी और वृक्ष, ठीक है। इन सभी चीजों के बारे में इस चैप्टर में आगे हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, तो टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ओके, चलो ठीक है। दूसरा क्या पकड़ा उन्होंने? दूसरा पकड़ा उन्होंने द्विजगत प्रणाली यहाँ पर, ठीक है। तो पहला क्या था हमारा? पहला हमारा वैज्ञानिक मापदंड और दूसरा हमारा द्विजगत प्रणाली के ऊपर अब हम बात करते हैं, ठीक है। तो भाई द्विजगत प्रणाली यह है वर्गीकरण का, ये वर्गीकरण की एक पद्धति है, ठीक है। ये वर्गीकरण की एक पद्धति है जिसमें संसार के जितने भी जीव हैं, ठीक है, जितने भी जीव हैं या जो संसार के जितने भी जीव हैं उनको क्या किया, उनको उनको एनिमिलिया, एनिमिलिया, ठीक है, एनिमिलिया तथा प्लांटी, प्लांटी दो जगत में विभाजित किया था, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ था द्विजगत प्रणाली में जितने भी जीव थे उनको एनिमिलिया, हम जानते हैं ये चीज, और प्लांटी में विभाजित किया था। और ये किसने प्रपोज किया था? ये हमारे अरस्तु ने प्रपोज किया था। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है जो आपको जानना बहुत जरूरी है। हम जानते हैं कि ये जो प्रणाली है, ये जो प्रणाली है किसने दी थी? अरस्तु जी ने, ठीक है। लेकिन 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 ये मिस्टर कौन थे? ये मिस्टर कार्ल्स लीनियस, ठीक है, कैरोलस लीनियस, ठीक है। इन्होंने अपने अभिलेख के रूप में, अभिलेख के रूप में इनकी एक बुक थी सिस्टमेटा नेचर, हाँ, सिस्टेमा नेचर, ठीक है, ये एक बुक थी, ठीक है। तो ये जो हमारे अरस्तु जी ने ये प्रपोज किया था, तो ये कैरोलस लीनियस, ठीक है, इन्होंने क्या किया, अपनी बुक में इसको लिख दिया, ठीक है, अपने अभिलेख के रूप में, ठीक है। तो यहाँ द्विजगत प्रणाली में ये हुआ था, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने बोला कि भाई ये तो दे दिया है कार्ल, ये तो अरस्तु जी ने बता दिया है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन मैं भी कर देता हूं। तो उन्होंने बोला कि जो, आ, जो जंतु जगत है, हाँ, जंतु जगत, ठीक है, और दूसरा क्या है, दूसरा, दूसरा है भाई हमारा पादप जगत। तो इन्होंने क्या मॉडिफिकेशन किए इन दोनों में, क्या मॉडिफिकेशन किए, इन्होंने बोला कि भाई बहुकोशिकीय जंतु, इसमें बहुकोशिकीय कोशिकीय जंतु रखे गए, ठीक है, उनके हिसाब से जंतु जगत में, ठीक है, और पादप जगत में एक कोशिकीय, एक कोशिकीय, उन्होंने ऐसा बोला, ठीक है, कि भाई जंतु जगत में बहुकोशिकीय और पादप जगत में एक कोशिकीय, ठीक है। तो उनके हिसाब से बहुकोशिकीय जंतु में कौन आ रहा था, प्रोटोजोआ, ठीक है, उनके हिसाब से प्रोटोजोआ आए थे इसमें, ठीक है, ओके। तो ये हमने ये पढ़ा यहाँ पर। इसके बाद तीसरा एक और चीज आती है जो है तीन जगत प्रणाली, ठीक है, द्विजगत प्रणाली पढ़ी अभी हमने, अब आती है तीन जगत प्रणाली। तो भाई साहब तीन जगत प्रणाली में क्या था, ये हमारे किसने दी थी हमको, अर्नेस्ट हेकल ने दी थी, हाँ ये दी थी अर्नेस्ट, अर्नेस्ट, जानते हैं आप कौन है अर्नेस्ट हेकल, अर्नेस्ट हेकल, ठीक है, ये तीन जगत प्रणाली इन्होंने दी थी। हम्म, कब दी थी इन्होंने, जल्दी से बताइए कमेंट्स में कब दी थी इन्होंने, तब तक मैं लिख देती हूँ, जिनको नहीं पता उनके लिए 1886 में दी थी, ठीक है। अब इनके अनुसार क्या हुआ यहाँ पर कि भाई इन्होंने बोला कि जितने भी सजीव हैं, ठीक है, जितने भी सजीव हैं, जित-, सभी सजीवियों को जो चाहे वो जंतु जगत है, जंतु जगत, ठीक है, पादप जगत, पादप जगत, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने एक और चीज ऐड कर दी थी। अभी तक हमको जंतु जगत और पादप जगत पता था, लेकिन इन्होंने यहाँ पे क्या किया, एक और चीज ऐड ऑन कर दिया है कि भाई तीन जगत हो गए इसको मिला के। क्या ऐड किया इन्होंने? प्रोटिस्ट, ठीक है। उन्होंने कहा कि एक और तरीके के जंतु होते हैं, ठीक है, जिनको हम कहाँ ऐड करते हैं, जिनको हम प्रोटिस्टा में रखते हैं, ठीक है। तो पहला हो गया हमारा जंतु जगत नंबर वन, नंबर टू हुआ पादप जगत, ठीक है, और नंबर थ्री प्रोटिस्ट। तो इस तरीके से हमको तीन जगत मिल गए थे, करेक्ट, बिल्कुल। कि भाई अर्नेस्ट हेकल ने क्या दिया 1886 में, इन्होंने सुझाव रखा कि भाई दो तो थे, लेकिन मेरे को एक और तरीके के किस्म के जंतु मिले हैं, ठीक है, उनको मैं किसमें रखना चाहता हूँ, इस वाली में, प्रोटिस्ट में रखना चाहता हूँ। तो भाई सबने बोला कि सब ओके ठीक है, अगर आपको लगता है ये सब चीजें सफल हो रही हैं तो रख दीजिए। तो उन्होंने एक और एड ऑन कर दिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये था हमारा तीन जगत प्रणाली के बारे में, ओके। अब इसके बाद एक और प्रणाली आई थी, हम्म, इसके बाद एक और प्रणाली आई थी, वहां पे क्या हुआ था, वहां पर एक और जगत जुड़ गया था। तो चलो देखते हैं, चार जगत प्रणाली आई थी इसके बाद, ठीक है। तो ये थे हमारे मिस्टर कोपलैंड, ठीक है, कौन थे? कोपलैंड, ठीक है, मिस्टर कोपलैंड। इन्होंने क्या किया, यहाँ पर एक और चीज ऐड ऑन कर दी, ठीक है। इन्होंने क्या ऐड किया, इन्होंने बोला कि भाई मोनेरा, मोनेरा को मिला के अब चार जगत हो गए हैं, ठीक है। उन्होंने मोनेरा को यहाँ पर ऐड कर दिया। तो हमारे पास कितने जगत हो गए थे टोटल? पहला कौन सा था हमारे पास? एनिमीलिया, ठीक है, एक था प्लांटी यानी कि पादप जगत, ठीक है। और इससे पहले क्या हुआ ऐड? इससे पहले प्रोटिस्ट, ठीक है। तो वन टू थ्री और फोर, चार जगत हो गए। तो ये चार जगत प्रणाली के नाम से फेमस हो गया, ठीक है। अब जी इसके बाद द्विजगत, तीन जगत और ये चार जगत, ये सभी क्या हो गए, ये सभी फेल हो गए, इन सभी में कमियां थी, ठीक है। तो इन सभी में कमियां थी। तो हमारे एक साइंटिस्ट थे, ठीक है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने पांच जगत प्रणाली प्रपोज करी। हम्म, हमारे जो महान वैज्ञानिक थे उनसे आप सब लोग मिलना चाहोगे? कौन थे जिन्होंने पांच जगत प्रणाली दी थी, यानी कि five kingdom classification. चलो पहले उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि उन्होंने क्या प्रस्ताव दिया था, क्या प्रपोज किया था कि भाई ये सब ठीक है पर इनमें कुछ कुछ कमियां हैं, इन कमियों को दूर करने के लिए हमें एक चीज और चाहिए जो यहाँ पे ऐड करनी पड़ेगी या फिर कुछ सिस्टम में बदलाव लाना पड़ेगा आगे बढ़ने से पहले। ठीक है, तो चलो देखते हैं। पांच जगत प्रणाली की बात करते हैं हम, ठीक है, पांच जगत प्रणाली। तो ये थे हमारे mister R H Whittaker, R H Whittaker. इन्होंने यहां पर किसको ऐड कर दिया? फंजाई को ऐड कर दिया। ठीक है, फंजाई को ऐड कर दिया तो यहाँ पे कितने हो गए? पांच हो गए। कौन कौन से थे पहले हमारे पास? हम्म, तो भाई सबसे पहले तो हमारे पास एनिमेलिया, ठीक है, प्लांटी, ये दो तो ऑलरेडी थे हमारे पास, ठीक है। फिर क्या आया? फिर प्रोटिस्टा आया, प्रोटिस्टा आ गया जी। उसके बाद क्या आया था प्रोटिस्टा के बाद? कोपलैंड ने क्या ऐड किया था? मोनेरा जगत किया था, मोनेरा, राइट। तो वन टू थ्री फोर और हमारे आर एच विटेकर साहब ने क्या किया, इसमें फंजाई को और ऐड कर दिया, ठीक है। तो यहां पर ये जो कुछ भी था, ये कोशिका संरचना जो होती है किस बेसिस पे था? कोशिका संरचना की जटिलता, जटिलता, शारीरिक संगठन, शारीरिक संगठन, ठीक है। इसके बाद क्या था? पोषण, ठीक है, पोषण के पोषण विधि, ठीक है। और उसके बाद क्या था? जीवन चक्र, जीवन चक्र। इसके आधार पर, ठीक है, इनके आधार पर उन्होंने बोला कि भाई इन चीजों के आधार पर मैं five kingdom classification आपको देता हूं, ठीक है। अब इसमें कमी निकाल के दिखा दो।
मैंने तो दो, तीन, चार इन इनमें, इन प्रणालियों में कमियाँ निकाल दी हैं। अब ये मेरी दी हुई प्रणाली है, इसमें कमियाँ निकाल दो भाई। तो इसके बाद कोई भी ऐसा नहीं था जो इनमें कमियाँ निकाल सके। ठीक है तो हमारे विटेकर साहब इतना अच्छा काम करके गए हैं। देखो कि हमको five kingdom classification दिया है, जिसकी वजह से हमें पता है कि एनिमल्स किसमें आ रहे हैं, प्लांट्स किसमें आ रहे हैं, अमीबा किसमें आ रहा है है ना, और ये पैरामीशियम वगैरह किसमें आ रहे हैं, बैक्टीरिया किसमें आ रहा है। हम बहुत इजीली इनको क्लासिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इन्हीं की वजह से ये भी थे और पुराने वैज्ञानिक भी जिन्होंने दो, तीन और चार प्रणालियाँ दी, उनकी वजह से भी। सोचिए अगर ये लोग नहीं होते तो आज हमें कुछ पता ही नहीं होता। कभी सोचा आपने? बच्चे लोग बातों पे ध्यान मत दो, यहाँ पे समझो। ठीक है, ओके, ठीक है, चलो यहाँ तक सभी को क्लियर हुआ? ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है कि देखिए लीनियस के काल में सभी पादप और जो हमारे लीनियस जी थे उन्होंने क्या करा, पादप और प्रणालियों के वर्गीकरण के लिए एक द्विजगत पद्धति विकसित करी थी। ठीक है, हम जानते हैं उन्होंने द्विजगत पद्धति विकसित करी थी। ठीक है, जिसमें उन्होंने क्रमशः प्लांटी यानी कि पादप और एनिमेलिया यानी कि प्राणी जगत में वर्गीकृत किया था। ठीक है, ये हमने पढ़ लिया था। लेकिन इसके बाद ये अच्छा इनसे मिलिए, ये हैं, ठीक, कौन है ये? ये है लीनियस जी। ठीक है, मिस्टर कार्ल लीनियस, इन्हें कार्ल लीनियस भी बोलते हैं, कैरोलस भी बोलते हैं, कैरोलस लीनियस। ठीक है, तो वो इन्हीं को बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, तो अब हमारे पास क्या आता है? अच्छा, अब इनकी कमियाँ देखनी है। ठीक है, कि ये जो फेल हुए थे, ये दो द्विजगत, ठीक है, प्रणाली, तीन जगत और चार जगत, ये जो फेल हुए थे ये क्यों फेल हुए थे, ये सारे के सारे, इनमें क्या कमियाँ थी? ठीक है, तो सबसे पहली कमी है इस पद्धति के अनुसार यूकैरियोटिक है ना, या ससीम केंद्र की एवं प्रोकैरियोटिक या असीम केंद्र की, इन सबको अलग नहीं किया, एक ही ग्रुप में रख दिया। ठीक है, जबकि भाई जिनमें केंद्रक मौजूद है एक से, उनको एक में, और जिसमें अलग अलग है उन्हें अलग ऐसे रखना चाहिए, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक में ही रख दिया। सबसे बड़ी दिक्कत ये थी। ठीक है, उसके बाद एक कोशिकी और बहुकोशिक तथा प्रकाश संश्लेषी यानी कि हरित शैवाल एवं अप्रकाश संश्लेषी यानी कि कवक के बीच विभेद स्थापित करना संभव नहीं था। ठीक है, वो इनको डिस्टिंग्विश ही नहीं कर पाए कि हम इनको अलग-अलग क्यों रखें। ठीक है, कि इनमें क्या अंतर है कि भाई इसीलिए जो प्रकाश संश्लेषण करते हैं उनको हम एक में रखें और जो नहीं करते हैं उन्हें एक में रखें। ठीक है, तो इस वजह से भी वो फेल हो गया। हम्म, पादपों एवं प्राणियों पर आधारित यह वर्गीकरण आसान एवं सरलता से समझे जाने के बावजूद बहुत से जीवधारियों को इनमें से किसी भी वर्ग में रखना संभव नहीं था। अच्छा चलो ऐसे बहुत सारे जीव थे जो जिनको पढ़ना बहुत आसान था, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी, उसके बाद भी सोचिए कि उनको वो कैटेगराइज नहीं कर पा रहे थे कि भाई अच्छा ये एक जैसे हैं तो इन्हें हम इसमें रख दें, ये अलग हैं तो उसमें रख दें। फिर भी उनको समझ में नहीं आ रहा था, वो लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में थे, ठीक है। तो ये भी एक कारण था कि इसमें ये फेल हो गई पद्धतियां, ठीक है। एक कोशिकीय शैवाल का समूह, ठीक है, जैसे यूग्लेनॉइड्स हो गए, ठीक है, डायटम है, डायनोफ्लैगलेट्स है और प्रोटोजोआ, ठीक है, पर्याप्त मात्रा में समानता दिखाते हैं, ठीक है। इन्होंने क्या बोला कि भाई जो एक ही कोशिकीय शैवाल का समूह है, ठीक है, वो और जो प्रोटोजोआ है, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये एक दूसरे से सिमिलर है, तो ये भी गलत साबित हो गया यहाँ पर। उसके बाद हम इन्होंने बोला कि भाई लाइकन दोहरे जीवों का एक अनोखा समूह है जो शैवाल और कवक के बीच से संबंध से बनता है, ठीक है। उनके पास ना तो पौधों का गुण है और ना ही कोई जंतु का गुण है, ठीक है। उन्होंने क्या बोला कि भाई लाइकन क्या होता है, ये शैवाल और जो कवक होते हैं उनके बीच का क्या है, संबंध है, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि भाई संबंध है तो ठीक है, लेकिन ये तो बताओ कि इनमें ना तो कोई पौधे वाले गुण है, ठीक है, जो एक पादप के अंदर गुण होते हैं, और ना ही कोई जंतु वाले गुण है। तो भाई वो जो प्रणाली थी वो इसको भी एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि इनके हिसाब से भाई हमने क्यों रखा है उन्हें, ठीक है। फिर इसी कारण अत्यंत लंबे समय से चली आ रही वर्गीकरण की द्विजगत पद्धति अपर्याप्त सिद्ध हो गई, ठीक है। अब यही कुछ ऐसे रीजन थे कि भाई देखो सिंपल सी बात है, अगर आप अपनी चीज को जस्टिफाई नहीं कर पाओगे, अगर आपने कुछ बोला है, ठीक, उसको आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हो, किसी दूसरे को नहीं समझा पा रहे हो, तो भाई उस चीज का बोलना बेकार है, ठीक है। तो इसीलिए जितना भी उसमें आया था द्वि पद्धति में, ठीक है, उसमें क्या हुआ कि ये सारी कमियां थी, सिर्फ इस वजह से उसको वहां हमने स्वीकार नहीं किया, क्योंकि जिस चीज में कमी होती है उसे तो कोई भी स्वीकार नहीं करता। तो ये तो भाई हम लोगों के पढ़ने के लिए है, ठीक है, इस वर्ल्ड के डेवलपमेंट के लिए थी ये सारी चीजें, तो जिसमें कमी थी उस चीज को स्वीकार कैसे कर लेते, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
ओके, अब हमारे पास आता है सबसे पहले तीन जगत पद्धति। हम्म तो अभी तक हमने क्या बात करी कि भाई जो द्विजगत प्रणाली थी उसको क्यों नहीं अपनाया था, ठीक है। अब हम बात करते हैं वो सारी जो थी जो द्विजगत प्रणाली थी उसमें इतनी सारी कमियां थी, ठीक है, जो उसके बाद आके तीन जगत प्रणाली ने थोड़ा सा कवर करा, फिर चार जगत आई उसने थोड़ा सा और कवर करा, लेकिन जो पाँच जगत आई उसमें कोई कमी नहीं बची, ठीक है। ओके, चलो अब तीन जगत प्रणाली की बात करते हैं। तो ये किसने दी थी हमको? अर्नस्ट हेकल ने दी थी। अर्नस्ट हेकल, अर्नेस्ट हेकल नहीं होता, अर्नस्ट हेकल होता है, ठीक है, याद रखना। तो 1886 में दी थी, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूं। मिलना चाहेंगे आप उनसे? ये देखिए, ये है हमारे मिस्टर अर्नस्ट हेकल। ओके, ठीक है। तो इनके हिसाब से क्या हुआ कि यहां पर प्लांटी, प्रोटेस्टा, ठीक है, और एनिमिलिया, ठीक है, तीन जगत प्रणाली में यही तीनों चीजें थी, Plantae, Protista and Animalia, right. तो अब इनके हिसाब से क्या है यहां पर, इन्होंने प्लांटी में यूकैरियोट्स को रखा, ठीक है, यूकैरियोट्स, ठीक है, यूकैरियोट्स को रखा, ठीक है। और यूकैरियोट्स के साथ साथ इन्होंने किसको रखा भाई? इन्होंने कहा ये यूकैरियोट्स तो हैं ही, साथ साथ स्वपोषी भी हैं, मतलब ये अपना खाना खुद बना रहे हैं, ठीक है, ओके जी। फिर हमारे पास प्रोटिस्टा आया। प्रोटिस्टा में इन्होंने किसको रखा जी? वो ये बोले कि प्रोटिस्टा में यूकैरियोट्स आएंगे, है ना, इसमें यूकैरियोट्स, इसमें यूकैरियोट्स, ठीक है, प्लस इसमें प्लस परपोषी, हम्म परपोषी मतलब हेटेरोट्रॉप्स, परपोषी आएंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ परपोषी के साथ साथ क्या आएंगे, कुछ ऐसे भी हैं जो स्वपोषी जीव हैं, स्वपोषी जीव, ठीक है, कुछ स्वपोषी जीव भी आएंगे इन्होंने बोला इसमें।
ठीक है, तो इनके हिसाब से ये इस प्लांटी में यूकैरियोट्स प्लस स्वपोषी आएंगे। स्वपोषी मतलब जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ऑटोट्रॉप्स। प्रोटिस्टा में यूकैरियोट्स आएंगे प्लस परपोषी यानी हेटेरोट्रॉप जो दूसरों पे डिपेंड करते हैं, और इनके साथ साथ स्वपोषी जीव भी आएंगे कुछ ऐसे, ठीक है, जो अपना खाना खुद बनाते हैं। तो इनके हिसाब से ये आएगा। और एनिमेलिया में इन्होंने क्या रखा? यूकैरियोटिक, ठीक है, प्लस इसमें क्या रखा उन्होंने यूकैरियोटिक के साथ साथ परपोषी जीव, ठीक है, इसके साथ साथ इन्होंने परपोषी जीव रख दिए इसमें, ठीक है, ओके, यहां तक क्लियर? आगे बढ़े। सीट की बेल्ट बिल्कुल नहीं खोलना है, ठीक है, अपने पायलट्स के कमांड को क्या करना है, फॉलो करना है आपको, ठीक है, वरना टर्बुलेंस होगी ना बीच में, लुढ़क जाओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़े, ओके, चलो अब आती है चार जगत पद्धति। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था किसने दी थी ये, मिस्टर कोपलैंड ने, एच एफ कोपलैंड, ठीक है, क्या है इनका नाम? H F Copeland. चलिए मिलते हैं। ओ my God, ये है हमारे मिस्टर कोपलैंड, इन्होंने चार जगत प्रणाली दी थी, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है, ओके। तो इनके हिसाब से क्या था कि भैया चार जगत में हमारे पास मोनेरा आएंगे, ठीक है, प्रोटिस्टा आएंगे, मोनेरा, प्रोटिस्टा, ठीक है, और क्या आएगा, प्लांटी, ठीक है, और क्या आएगा, एनिमेलिया, ठीक है। इनके हिसाब से ये था इनका क्लासिफिकेशन। अब जी मोनेरा क्या है, माइकोटा, ठीक है, इसमें क्या थे, माइकोटा, ठीक है। फिर प्रोटिस्टा में कुछ नहीं था, प्लांटे में क्या था, मेटाफाइटा, ठीक है, और एनिमेलिया में क्या है, मेटाजोआ, ठीक है। तो इनके हिसाब से ये क्लासिफिकेशन था, करेक्ट, बिल्कुल, ओके। तो इसके बाद किससे मिलना है अब, बताइए। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं भाई कि ठीक है, इसके बाद जितनी भी प्रणालियां आ गई, ठीक है, हमने पढ़ ली दो तीन चार, लेकिन इन सब के बावजूद कुछ कमियां थी जो पूरी करनी थी, है ना। तो क्या हुआ कि इसके अतिरिक्त वर्गीकरण के लिए आकारिकी के साथ साथ, आकारिकी किसने दी थी हमको? अरस्तु जी ने, है ना। सरल आकारिकी के हिसाब से जंतु और पादप को उन्होंने अलग किया था, ठीक है। तो भाई हमारे जो आर एच विटेकर साहब थे जिन्होंने five kingdom classification दिया था, उन्होंने क्या बोला कि भाई अतिरिक्त वर्गीकरण के लिए आकारिकी काफी नहीं है सिर्फ, ठीक है, इसके साथ साथ कोशिका संरचना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, और कोशिका भित्ति के लक्षण, पोषण की विधि, आवास, प्रजनन की विधियां एवं विकासीय संबंधों को भी इसमें इंक्लूड करना चाहिए। ये सारे ऐसे आधार हैं जिनके बेसिस पे हम हर एक जीव को अलग कर सकते हैं, उनको क्लासिफाई कर सकते हैं। ओके, तो हमारे लीनियस जी ने ये बोला, ये सुझाव दिया, ठीक है। तो जी इसलिए 1969 में आर एच विटेकर साहब जो थे हमारे, इन्होंने वर्गीकरण की पांच जगत प्रणाली प्रपोज कर दी। उन्होंने अपने सारे जो फुल प्रूफ थे रखे कि भैया ये मैं जो है सिस्टम तुमको दे रहा हूं और ये सारे इसके प्रूफ हैं, अब इसको एक्सेप्ट तो करना पड़ेगा, कमियां निकाल सकते हो तो निकालो भाई, ठीक है। तो उन्होंने 1969 में क्या किया, five kingdom classification हमको दिया, ठीक है। तो विटेकर द्वारा प्रस्तावित पांच जगत के जो पांच जगत थे कौन कौन से थे? सबसे पहले हमारे पास आ गया जी मोनेरा, ठीक है। उसके बाद कौन सा आया? प्रोटिस्टा, ठीक है। मोनोरा, मोनेरा, मोनेरा के बाद प्रोटिस्टा, ठीक है। उसके बाद क्या आया? कवक, कवक यानी कि फंगी, ठीक है। फिर उन्होंने बोला कि चौथे नंबर पे प्लांटी आएगा, ठीक है, इसको मैं चौथे नंबर पे ही रखूंगा, ठीक है। उसके बाद एनिमेलिया, ठीक है। और ये सब जो चीजें रखी गई है ना, ये सीरियल वाइज रखी है, क्रमवार रखी गई है, कुछ ना कुछ ऐसी स्पेसिफिक चीजें हैं जिसकी वजह से नंबर वन पे है, नंबर टू पे है, थ्री पे है, फोर पे है और फाइव पे है। क्या वो ऐसी स्पेशल चीजें हैं? फटाफट मुझे कमेंट में बताओ कि ये कौन से बेसिस हैं जिसकी वजह से इनको one two three four five पे रखा गया है। हो सकता था कि भाई मैं एनिमीलिया को नंबर वन पे रख दूं, ठीक है, और मोनेरा को जो है आखिर में पहुंचा दूं, है ना। लेकिन हम ऐसे ही क्यों पढ़ते हैं one two three four five? फटाफट बताओ, फिर लास्ट में इसका जवाब दूंगी, ठीक है। ओके चलो जी, आहा, ये देखिए, ये क्या है? जीव जगत का वर्गीकरण। तो भाई पहला वनस्पति यानी कि ये किसमें आ गए? हमारे पादप में आ गए, पादप जगत में। कवक आ गया जी हमारा, है ना? उसके बाद जीव जगत आ गए जिसमें एनिमल से प्रोटिस्टा आ गए और प्रोकैरियोट किसमें आते हैं? मोनेरा में आते हैं। हम्म? तो भाई हमारे पास कौन कौन से आ गए? पादप जगत आ गया, ठीक है, फंगी आ गया, ये एनिमेलिया आ गया, प्रोटिस्टा आ गया और मोनेरा आ गया। ये पाँच जगत आ गए हमारे पास। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ ये है हमारे मिस्टर आर एच विटेकर साहब। अच्छा, विल्टकर मत बोलना, बहुत से लोग इसको विल्टकर बोलते हैं, ठीक है, तो विल्टकर नहीं होता है, ठीक है, इनका नाम विटेकर है, विल्टकर नहीं है, ठीक है, आर एच विटेकर, करेक्ट बिल्कुल, क्योंकि देखो अगर आप विल्टकर बोलोगे ना तो विल्टकर ही लिखोगे, ठीक है, तो ये विटेकर है। ओके चलो ठीक है, इन्होंने देखो क्या दिया हमको, एक सिस्टम दिया फाइव किंगडम्स का, ठीक है, Plantae, Animalia, Fungi, Protista and Monera, ठीक है, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। पाँच जगत प्राणी का आधार, ठीक है, कि भाई ये जो फाइव जो क्या है, फाइव पाँच जगत प्रणाली, ठीक है, हम्म, five kingdom classification, ये कौन से बेसिस पे रखा गया है, ठीक है, ओके। तो सबसे पहला आधार क्या है भाई, कोशिका संरचना, ठीक है। सबसे पहले हम कोशिका संरचना की बात करते हैं। तो हम सब जानते हैं जो कोशिका होती है वो दो प्रकार की होती है। हम्म, कोशिका क्या होती है, दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है? एक होती है एक कोशिकीय, एक कोशिकीय, ठीक है, और दूसरी कौन सी होती है, बहु कोशिकीय, ठीक है, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय, ये दो आ गई हमारे पास, ठीक है। अब अब क्या है, अब हम जानते हैं कि पाँच जगत हैं हमारे पास, ठीक है, पाँच जगत के जीव अलग अलग हैं। हम्म, पाँच जगत हैं, और सब में क्या है? अलग अलग जीव है, ठीक है, अलग अलग जीव है। तो जब अलग अलग जीव है तो सोचिए उनका जो बॉडी स्ट्रक्चर होगा वो भी अलग अलग होगा ना। हाँ, उनके जो सेल्स का नंबर है, जो शेप है, वो भी अलग हो सकता है, राइट? ऐसा ही होगा। तो इस बेसिस पे उन्होंने क्या किया कि भाई मोनेरा, मोनेरा और प्रोटिस्टा, इन दोनों को उन्होंने एक कोशिकीय जीवों में रखा, एक कोशिकीय कोशिकाओं में, ठीक है, यहाँ रखा, ठीक। और बहुकोशिकीय में उन्होंने क्या रखा, यहाँ पर, यहाँ पर भाई उन्होंने रखा फंजाई, ठीक है, दूसरा क्या रखा, प्लांटी और एनिमिलिया, ठीक है। तो जी कोशिका संरचना के हिसाब से एक कोशिकीय में कौन आया, मोनेरा और प्रोटिस्टा, और बहुकोशिकीय में कौन आया, फंजाई, प्लांटी और एनिमिलिया, ठीक है। तो पहला आधार तो ये हो गया हमारा कि भाई इन दोनों की कोशिकाएं एक सी हैं और इन तीनों की एक सी हैं, ठीक है, ओके। अच्छा, एक कोशिकीय से समझते हो ना, एक कोशिका है ना, जिसमें सिर्फ एक कोशिका होती है, जैसे कि अपना अमीबा, पैरामीशियम, हाँ, तो वो इसमें आते हैं। और बहु का मतलब क्या हुआ, बहुत, ठीक है, बहुत सारी, जिनको हम गिन भी नहीं सकते, गिन भी नहीं सकते, अनगिनत, करोड़ों, ठीक है, बिलियंस, ओके। तो यहाँ पर क्या है, वो आते हैं। क्यों, देखो, चाहे हम प्लांटी की बात करें, मतलब प्लांट्स की बात करें, या हम एनिमल्स की बात करें, या हम अपनी बात करें, तो हमारी बॉडी बहुत सारे सेल से मिलकर बनी हुई होती है, ट्रिलियंस नंबर ऑफ सेल्स, जिनको गिनना नामुमकिन है, ठीक है। हर मिनट में कोई ना कोई सेल मरती है और कोई ना कोई नई जनरेट हो जाती है, ठीक है। तो आप सोचिए कि आप कैसे काउंट करोगे कि हाँ अगर अभी पांच थी तो पांच ही रह गई होंगी, हो सकता है छह हो गई हो, या हो सकता है चार हो गई हो, है ना, ठीक है, ओके। चलो जी, इसके बाद आता है कोशिका भित्ति, ठीक है। तो कोशिका भित्ति क्या करती है जी, सुरक्षा प्रदान करती है हमें, हम जानते हैं, सुरक्षा प्रदान करने का काम करती है, ठीक है।
ओके ओके तो भाई इसके हिसाब से उन्होंने कोशिका भित्ति के हिसाब से उन्होंने क्या किया कि भाई उन्होंने बोला जो मोनेरा है, ठीक है, कोशिका भित्ति क्या होती है? सेल वॉल, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ, चलो सेल वॉल, ठीक है। जो सेल वॉल होती है वो क्या काम करती है कि भाई सेल वॉल किससे बनी हुई होती है? सेलुलोज से बनी हुई होती है, है ना, सेलुलोज से बनी हुई होती है ना। जल्दी बताइए हाँ या ना में, किस किस को याद है? ठीक है, तो जो कोशिका भित्ति यानी कि जो सेल वॉल है वो सेलुलोज से बनी हुई है। तो भाई अब किसमें सेलुलोज प्रेजेंट है, किसमें एब्सेंट है, इसके हिसाब से भी क्या किया, अलग-अलग जगत में विभाजित कर दिया जीवों को। ठीक है, ये भी बहुत अच्छा काम किया उन्होंने। अब जी अगर हम मोनेरा की बात करते हैं, जब उन्होंने मोनेरा को देखा तो उन्होंने कहा कि भाई इसमें तो सेलुलोज प्रेजेंट ही नहीं है, है ही नहीं बिल्कुल। सेलुलोज क्या है? नहीं है, ठीक है, सेलुलोज नहीं था उसमें। तो जितने भी ऐसे जीव थे जिनकी जो कोशिका भित्ति में सेलुलोज नहीं था उसको उन्होंने मोनेरा में रखा। ठीक, मोनेरा के बाद क्या था, प्रोटिस्टा की बात करते हैं, चलो हम हम्म प्रोटिस्टा। अब प्रोटिस्टा में क्या हुआ, प्रोटिस्टा में कुछ ऐसे, ऐसे थे जिनमें कि सेलुलोज प्रेजेंट थी और कुछ में नहीं थी। ठीक है, तो जिनमें कुछ में थी और कुछ में नहीं थी उनको किसमें रखा, प्रोटिस्टा में रखा। हम्म तो यहाँ लिख देते हैं, कुछ में मौजूद थी, ठीक है, और कुछ में नहीं थी। ठीक है, सेलुलोज। ठीक है, इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद आएगा भाई फंजाई। ठीक है, फंजाई। तो फंजाई में क्या हुआ, फंजाई में सेलुलोज थी ही नहीं बिल्कुल भी। ठीक है, सेलुलोज वहाँ पर मौजूद नहीं थी, ठीक है, नहीं था। ठीक है, सेलुलोज वहाँ पर मौजूद नहीं था, किसमें, कोशिका भित्ति में, सेल वॉल में मौजूद नहीं था। इनफैक्ट वहाँ पर एक ट्विस्ट आ गया भाई, वहाँ पर इस सेलुलोज के बदले कुछ और ही मिला उन्हें। वहाँ पर क्या मिला वहाँ पर उन्हें, वहाँ पर फंजाई में उनको क्या मिला जी, फंजाई में उनको काइटिन मिला।
उन्होंने देखा कि भाई इसकी कोशिका भित्ति तो सेल वॉल तो काइटिन नामक एक चीज से बनी हुई है। ओके, हम्म, तो तीन तो ये हो गए। फिर उन्होंने क्या बोला कि भाई, हम्म, फिर प्लांटी, उन्होंने प्लांटी देखा, ठीक है। तो हम सभी जानते हैं कि भाई प्लांट्स की जो सेल वॉल होती है उसमें सेलुलोज प्रेजेंट होती है, है ना। तो सेलुलोज वहां पर उनको मिल गई, ठीक है। तो जितने भी प्लांट्स थे ऐसे जिनमें कि सेलुलोज थी तो ऑब्वियसली वो सब एक ही जगह रखे जाते, ठीक है। फिर आखिरी क्या बचता है भाई साहब हमारे पास? हमारे पास बच गया आप एनिमेलिया, एनिमिलिया, ठीक है। और हम सब जानते हैं कि एनिमल्स में क्या होता है, सेल वॉल में सेलुलोज प्रेजेंट नहीं होता है क्योंकि सेल वॉल नहीं होती है, है ना। हम्म, तो यहां पर नहीं थी, ठीक है, ओके। तो ये भी यहाँ पे क्लियर हो गया। हम्म, कोशिका भित्ति के बाद हमारे पास आता है जी केंद्रक। ओके, तो अब हमें पता है कि कोशिका दो प्रकार की होती है, है ना। जो कोशिका है इनके दो प्रकार हैं, ठीक है, दो प्रकार हैं, ठीक है। तो इसको प्रोकैरियोट्स में, प्रोकैरियोटिक पहला आ गया ग्रुप हमारे पास, ठीक है। और दूसरा क्या आ गया हमारे पास, यूकैरियोटिक, ठीक है। तो प्रो का मतलब क्या होता है? प्रो का मतलब होता है पुराना, ठीक है। ये जो प्रो है इसका मतलब है पुराना, ठीक है, यानी कि पुराना केंद्रक, पुराना केंद्रक, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, ये जो केंद्रक होता है वो स्पष्ट नहीं होता है, ठीक है, स्पष्ट नहीं होता है, अस्पष्ट होता है या क्लियर, क्लियर नहीं होता है, हम ये भी कह सकते हैं स्पष्ट नहीं होता है या अस्पष्ट होता है, ठीक है। ओके, यहां पर ये हो गया, स्पष्ट नहीं होता है, ठीक है। और यहां क्या होता है, यूकैरियोटिक मतलब नया, यू मतलब नया केंद्रक, ठीक है, नया केंद्रक।
ठीक है, तो यहाँ पर प्रोकैरियोटिक में किसको रखा था उन्होंने? प्रोकैरियोटिक में रखा मोनेरा को। तो मोनेरा जो जगत था उसके जो जीव थे, जब उनका केंद्रक देखा गया तो क्या हुआ, उन्होंने देखा कि ये क्लियर नहीं है, बिल्कुल स्पष्ट नहीं है। ठीक है, तो जितने भी ऐसे थे कि भाई जिनके केंद्रक जो है स्पष्ट नहीं थे, उनको किसमें रखा, उनको मोनेरा में डाल दिया। हम्म, और जिनमें नया केंद्रक मतलब या फिर कहें कि क्लियर था, उनका जो न्यूक्लियर न्यूक्लियस था क्लियर था, उनमें कौन कौन थे, उनमें आगे प्रोटिस्टा, ठीक है, और फंजाई, ठीक है, प्लांटी, ठीक है, और क्या आ गया, एनी एनिमिलिया। ठीक है, तो भाई इस हिसाब से उन्होंने क्या किया, केंद्रक को, केंद्रक के हिसाब से उन्होंने इनको डिवाइड कर दिया कि ये सब एक तरफ आ गया और बेचारा मोनेरा देखो अलग रह गया। ओके चलो कोई बात नहीं, ये तो होना ही था। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर क्या आता है हमारे पास भाई, पोषण की विधि। हम्म, ओके, तो पोषण की विधि, ठीक है, तो पोषण की विधि मतलब भाई उन्हें खाने की भी तो जरूरत है। अब कौन कैसा खाता है, कौन कैसा खाता है, इसके हिसाब से भी उनको डिवाइड करना पड़ेगा, है ना। तो भाई साहब उन्होंने क्या किया, जो प्लांटी थे, ये तो हो गए हमारे प्लांटी, ठीक है, और इधर क्या हो गए, इधर आ गए जी हमारे, चलो सबसे पहले प्लांटी को ही देखते हैं। हम्म, कौन सा कलर लें, तो जो प्लांटी थे, ठीक है, जो प्लांटी थे इनमें क्या थे, सब सब स्वपोषी थे, सबके सब स्वपोषी थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई प्लांट्स ऐसे होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, राइट? ऐसा ही होता है या नहीं होता है? ठीक है, उसके बाद चलो मोनेरा को देखते हैं हम। मोनेरा, ठीक है, अब जो मोनेरा था ये क्या थे, ये एक कोशिकीय जीव थे, एक कोशिकीय, ठीक है, ये क्या थे? एक कोशिकीय जीव थे, प्लस ये स्वपोषी थे। ठीक है, स्वपोषी, ठीक है, प्लस रसायन पोषी, मतलब एक कोशिकीय तो जीव थे ही, ठीक है, और उसके एक कोशिकीय होने के बावजूद ये अपना खाना खुद बना रहे थे, इसके साथ साथ ये रसायन पोषी भी थे। ठीक है, इनके बारे में हम आगे चल के पढ़ेंगे कि एक्चुअली में ये चीजें हैं क्या। ये तो रसायन पोषी पता है आपको क्या होता है, मतलब रसायन क्या हुआ, केमिकल, और पोषी मतलब पोषण, यानी कि कुछ ऐसे केमिकल्स ये खाने के टाइम पे बनाते हैं, ठीक है, जो रसायन को ये खा लेते हैं। ठीक है, मोनेरा के बाद क्या आया हमारे पास? मोनेरा के बाद हमारे पास आता है प्रोटिस्टा। तो भाई प्रोटिस्टा में कौन आए? परपोषी। ठीक है, इसमें क्या है? परपोषी आए। परपोषी के साथ साथ इसमें कुछ स्वपोषी भी थे, प्लस स्वपोषी। स्वपोषी क्यों थे? क्योंकि आपको याद है प्रोटिस्टा में कुछ ऐसे भी थे जिनमें सेलुलोज मौजूद थी, कुछ में थी और कुछ में नहीं थी। हम्म, तो जिनमें नहीं थी वो परपोषी हुए, और जिनमें थी उनमें क्या थी? सेलुलोज थी, इसी वजह से। ठीक है, क्लियर सबको? और फिर क्या आता है हमारे पास? फंजाई आता है जी। चलो हम फंजाई ले लेते हैं, फंजाई। ओके, तो फंजाई क्या होते हैं? ये पूरी तरीके से परपोषी होते हैं। ठीक है, फंजाई क्या हो गए? पूरे तरीके से परपोषी हो गए। अब आखिर में हमारे पास कौन बचता है बच्चा लोग? एनिमेलिया। ठीक है, एनिमिलिया। अब ये जो एनिमिलिया है, जल्दी से बताइए ये क्या होता है? हम्म, क्या होता है एनिमिलिया? भाई ये परपोषी होता है। परपोषी मतलब जो दूसरों के ऊपर डिपेंड करता है अपने खाने के लिए, हेटेरोट्रॉप्स। लेकिन ये परपोषी होने के साथ साथ क्या होता है? मृतोपपोषी भी होता है। हम्म, मतलब जो जीव मर जाते हैं उनको भी खा लेते हैं, कुछ ऐसे जीव होते हैं। ठीक है, ओके। तो ये सारा क्या था हमारा, ये आधार थे जिनके बेसिस पे हमारे आर एच विटेकर साहब ने पाँच किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, five kingdom classification दिया था इसके बेसिस पे। ओके, सभी को क्लियर है चीज? ये चीज देखो बहुत समझ लो कि प्लांट्स में क्या है, प्लांट क्या है, स्वपोषी है। ठीक है, ये इनका पोषण का विधि है। मोनेरा एक कोशिकीय होने के साथ साथ स्वपोषी भी है और रसायन पोषी, पोषी भी है।
ठीक है, और प्रोटिस्टा क्या है? ये परपोषी होते हैं, ठीक है, और स्वपोषी भी आते हैं इसमें कुछ। स्वपोषी इसलिए क्योंकि उनमें सेलुलोज मौजूद थी जो हमने पहले पढ़ लिया था, ठीक है। ओके, फिर हमारे आते हैं फंजाई साहब। तो भैया ये पूरे तरीके से परपोषी हैं, ये अपना खाना बनाते ही नहीं है, एक नंबर के आलसी हैं, ठीक है। और ऐसे ही हमारे एनिमिलिया भी हैं भाई, ये परपोषी तो है, ये मृतोपजीवी मृतोपोषी भी है, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, फिर आता है जनन, ठीक है। तो जो जनन है, इसमें जनन क्या था? ये स्वयुग्मन, यहाँ पर स्वयुग्मन, इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जहां पर जो युग्मक होते हैं, युग्मक वो क्या होते हैं? एक समान होते हैं, ठीक है। जो युग्मक होते हैं वो एक समान होते हैं, ठीक है। एक तो ये हो गया, हम्म, ओके। तो जो स्वयुग्मन था इसमें क्या रखे थे इन्होंने? स्वयुग्मन में इन्होंने डाला मोनेरा को, मोनेरा, ठीक है, मोनेरा जगत आ गया एक, और दूसरा कौन सा आया? प्रोटिस्टा आ गया जी। ये दोनों जगत इन्होंने स्वयुग्मन के हिसाब से क्या किया, इधर डाल दिया कि भैया इनके जो युग्मक है वो एक समान है, कोई भी अंतर नहीं है, बराबर है शेप और साइज में, ठीक है। तो ये एक जगत में आ गए इसमें, ठीक है, ओके। दूसरा क्या होता है हमारा, फिर जो है हमारे पास आते हैं फंजाई, ठीक है। फंजाई के बाद कौन आते हैं? प्लांटी, और प्लांटी के बाद क्या आते हैं? एनिमिलिया। अब ये जो तीनों हैं, यहां पर आती है मेन चीज, ये जो तीनों हैं बच्चा लोग, अरे चल जा, यहाँ क्या होता है, इन तीनों में निषेचन होता है, ठीक है। इन तीनों में क्या हो रहा है? निषेचन होता है, ये तो हम जानते हैं, आप कहोगे, ठीक है। और इसके साथ साथ इसमें जो युग्मक होते हैं, युग्मक जो होते हैं वो क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं, है ना, मतलब एक समान नहीं होते हैं, अलग अलग किसके शेप और साइज के होते हैं, हम्म, शेप साइज, ठीक है। तो जिनके जो युग्मक जो ये है युग्मक है अलग अलग है, ठीक है। तो अगर हम अपने स्पर्म की और ओवम की बात करते हैं तो ये दोनों क्या है, अलग अलग शेप साइज के होते हैं, ठीक है, बराबर नहीं होते।
जो एग होता है मतलब जो मादा युग्मक होता है वो क्या होता है? बड़ा होता है। हम्म और जो स्पर्म होता है, ठीक है, यानी कि नर युग्मक जो होता है वो क्या होता है? छोटा होता है, ठीक है। तो बेसिकली उनको ये जो फंजाई, प्लांटी और एनिमिलिया इन, इनको एक साथ रखा गया था, ठीक है। और हमारे मोनेरा और प्रोटिस्टा को अलग कर दिया गया था। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ देखो ये आपकी पाँच जीव जगत के लक्षण है भाई जो आपके बुक में मौजूद है, ठीक है। चलो सबसे पहले मोनेरा को देखते हैं। कोशिका प्रकार तो भाई प्रोकैरियोटिक है, हमने बात कर ली थी, ठीक है। इसका कोशिका भित्ति क्या है? सेलुलोज रहित, मतलब नहीं है प्रेजेंट, ठीक। केंद्रक झिल्ली तो भाई अनुपस्थित है। का, काय संरचना यानी कि कोशिकीय है ये। पोषण विधि देखो स्वपोषी है, है ना, रसायन संश्लेषी एवं प्रकाश संश्लेषी है तथा परपोषी भी है। हम्म प्रजनन की विधि क्या है? संयुग्मन, हमने अभी पढ़ा था ना, ठीक है। प्रोटिस्टा में क्या है? यूकैरियोटिक है देखो ये, और कोशिका भित्ति कुछ में प्रेजेंट होती है। हम्म यही पढ़ा था, कुछ में होती है और कुछ में नहीं होती है, यही पढ़ा था हमने। और केंद्रक प्रेजेंट होता है भाई, और काय संरचना कोशिकीय है, ठीक है। पोषण की विधि स्वपोषी है देखो, और परपोषी दोनों है, ठीक है। और प्रजनन इनका युग्मक संलयन और संयुग्मन दोनों होता है, ठीक है। फंजाई इस तरीके से देखो यूकैरियोटिक है, इसमें प्रेजेंट है कोशिका भित्ति और केंद्रक जो है उपस्थित है। काय जो संरचना है बहुकोशिक है और पोषण इनका <clears throat> परपोषी है। हम्म और निषेचन की क्रिया होती है यहाँ पर, ठीक है। प्लांटी यूकैरियोटिक है देखो, कोशिका झिल्ली उपस्थित है, हम्म लेकिन सेलुलोज सहित, सेलुलोज के साथ, ठीक है, प्लांट्स में। फिर केंद्रक मौजूद होता है, ठीक है। और काय संरचना क्या है इनकी? ऊतक यानी कि टिश्यू। ये क्या है? पोषण इनका स्वपोषी होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, राइट, और निषेचन करते हैं, ठीक है। हम्म फिर एनिमेलिया, ये यूकैरियोटिक होते हैं, इनमें सेलुलोज प्रेजेंट नहीं होती है। हम्म हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। फिर केंद्रक इसमें मौजूद होता है, हमें मालूम है। देखो टिश्यू, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम, ये तीनों चीज मौजूद होती हैं। सेल से क्या बनता है? सेल यानी कोशिका, सेल से क्या बना? टिश्यू, टिश्यू यानी ऊतक, हाँ, ऊतक से क्या बना? अंग बना यानी ऑर्गन बना। ऑर्गन से क्या बनता है? ऑर्गन सिस्टम बनता है, यानी कि अंग तंत्र बनता है। हम्म समझ में आ गया? और अंग तंत्र से हमारा शरीर बनता है। ओके, चलो, अब हम क्या होते हैं, हम परपोषी होते हैं। एनिमेलिया जो है परपोषी है, ठीक है, और एनिमेलिया में निषेचन की क्रिया भी होती है, ठीक। तो ये आपकी बुक में बहुत अच्छे से मिल जाएगा, आप अपनी बुक में इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। अच्छा एक बात बताओ कि ऐसा क्या मजबूरी थी भाई कि मोनेरा जगत को वाकई सबसे अलग करना पड़ा था? ये क्वेश्चन आ सकता है। हम्म, आपके दिमाग में नहीं है कि अच्छा ये मोनेरा जगत है, स्पेशली इसको ही क्यों अलग किया है, ठीक है, इसके अंदर जो आते थे उन्हें हम दूसरों में भी तो रख सकते थे, हैं, चार और जगत भी तो थे ना, हाँ, इसी में क्यों रखा? तो चलो चर्चा करते हैं इसके ऊपर थोड़ी सी, ठीक है, अपने मोनेरा जगत के ऊपर। तो बेटा हमें क्या पढ़ना है कि ठीक है, हमारा जो जगत था, ठीक है, हम्म, हमारा जो जगत था, ठीक है, आ, पाँच जगत वर्गीकरण, है ना, वर्गीकरण, पाँच जगत वर्गीकरण, वर्गीकरण, ठीक है। किसने दिया था बेटा ये? अभी बताया था ना आपको, ये हमारे आर एच विटेकर साहब ने दिया था, हाँ ठीक है, आर एच विटेकर साहब ने दिया था। अब इनके हिसाब से इसमें क्या क्या चीजें थी? इसमें हमारे पास आया था सबसे पहले मोनेरा, है ना, फिर क्या आया था प्रोटिस्टा, है ना, ठीक है, फिर क्या आया था फंजाई, है ना, फंजाई के बाद कौन था, प्लांटी, और फिर एनिमेलिया, ठीक है, प्लांटी, फिर था एनिमिलिया, ठीक है, ये थे। चलो नंबर वन हमारा मोनेरा। तो यहाँ पर हमें किसके बारे में बात करनी है आज? आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ हमारे मोनेरा के ऊपर, बिल्कुल इसी के ऊपर फोकस करना है, इससे अलग हमें हटना ही नहीं है आज, ठीक है। तो अगर मोनेरा ग्रुप की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या देखा गया था कि भाई हमारे अर्थ के ऊपर कुछ ऐसे भी जीव होते हैं, ठीक है, ऐसे भी जीव होते हैं जो एक कोशिकीय होते हैं, हम्म, जो एक कोशिकीय होते हैं, एक कोशिकीय, ठीक है, ये जो एक कोशिकीय जीव होते हैं, अगर हम इनके केंद्रक के बारे में बात करें, ठीक है, ये जो एक कोशिकीय जीव हैं, अगर हम इनके केंद्रक के बारे में बात करते हैं तो इनका केंद्रक कैसा है? हम्म नंबर वन, इनका केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस, न्यूक्लियस कैसा होगा? हाँ, पुराने प्रकार का होगा, ठीक है, पुराने प्रकार का, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं अस्पष्ट, ठीक, क्लियर नहीं था, अस्पष्ट, क्लियर नहीं था, या फिर ये क्या थे? ये प्रोकैरियोटिक थे, राइट। तो इनका केंद्रक कैसा है? पुराने प्रकार का, यानी कि अस्पष्ट है, ठीक है। फिर जब इन जीवों का हमने क्या देखा, इनकी कोशिका झिल्ली देखी हमने, ठीक है, कोशिका झिल्ली, ठीक है, कोशिका झिल्ली यानी कि क्या होता है कोशिका झिल्ली? Cell membrane. तो इन जीवों की सेल मेम्ब्रेन कैसी थी? हाँ, सेल मेम्ब्रेन कैसी थी इनकी सेल मेम्ब्रेन बताइए? हाँ, ये अलग-अलग पदार्थों से बनी हुई थी, ठीक है, उनके आवास के अनुसार उनकी कोशिका झिल्ली बदल जाती है, जैसे उनका हैबिटेट होता है उसी हिसाब से उनकी सेल मेम्ब्रेन भी बन जाती है, ठीक है। आवास के अनुसार, आवास के अनुसार, ठीक है, अलग-अलग होती है, अलग-अलग, ठीक है, करेक्ट। जैसे हैबिटेट में वो रहेंगे वैसे ही उनकी सेल मेम्ब्रेन हो जाएगी, करेक्ट, बिल्कुल, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है ना? हाँ, चलो उसके बाद तीसरा क्या देखते हैं हम, चलो केंद्रक झिल्ली के बारे में बात करते हैं। हाँ, अपन किसके बारे में बात करेंगे? केंद्रक झिल्ली यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ओके बच्चा पार्टी, तो बताइए इसकी केंद्रक झिल्ली कैसी होगी? हाँ, कैसी होगी इसकी केंद्रक झिल्ली? जल्दी जल्दी बताइए। अरे बच्चा सोचो ना, जब इसका केंद्रक ही क्या है, अस्पष्ट है, क्लियर नहीं है, हम्म, तो इसकी केंद्रक झिल्ली कहाँ से आएगी? बोलो कहाँ से आएगी? नहीं आएगी ना फिर तो इसमें केंद्रक झिल्ली कहाँ है? नहीं है। ओके चलो उसके बाद क्या आता है हमारे पास? आ, उसके बाद इनका पोषण आता है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या देखा? पोषण देखा। चलो यहाँ लिख देते हैं हम, है ना। चौथा क्या था? पोषण।
हाँ तो क्या पाया इन्होंने, पोषण कैसा है? हाँ यानी कि इनका क्या पोषण, खाने का तरीका, न्यूट्रिशन कैसा है इनका? हम्म तो इनका न्यूट्रिशन क्या था? ये स्वपोषी भी थे, ठीक है, और ये परपोषी भी थे, ठीक है, ये दोनों तरीके के जीव थे, स्वपोषी भी परपोषी भी। करेक्ट, बिल्कुल। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना, होनी भी नहीं चाहिए। देखो एक एक चीज मैंने चार्ट के हिसाब से आपको समझाई है, देखो बिल्कुल भी नहीं गलत होना चाहिए अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो। ओके, इसको अच्छे से याद करना है बिल्कुल। चलो आगे बढ़े। हाँ, इसके बाद क्या आता है हमारे पास? हम्म ओके, चलो मोनेरा जगत के आता है, लेकिन इससे पहले, इससे पहले एक और चीज, एक और चीज बता देती हूँ कि हमारी पृथ्वी पे बहुत सारे ऐसे जीव हैं जिन्हें हम अपनी नेकी राय से नहीं देख सकते हैं, ठीक है, मालूम है आपको? हम्म बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, जिनको किससे देखते हैं हम? हम्म सूक्ष्मदर्शी यानी कि यानी कि माइक्रोस्कोप से देखते हैं उनको हम, है ना? हम्म तो वो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं तो उनको हम किससे देखते हैं? कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, तो जगह ही भर गई है। हाँ आ, हम्म तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं इनको माइक्रोस्कोप से देखते हैं, और यकीन मानिए कि इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में सबसे ज्यादा नंबर किसका होता है? हमारे मिस्टर बैक्टीरिया का, ठीक है, सबसे ज्यादा नंबर में यही पाए जाते हैं वहां पे। सबको हटा रखा है इन्होंने, बोला मेरा कब्जा है भाई। हाँ हम्म तो यही पाए जाते हैं सबसे ज्यादा। तो अगर जहां बात बैक्टीरिया की हो रही हो तो बेटा समझ जाना है कि यहाँ पर हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पे बात कर रहे हैं मोनेरा जगत की, करेक्ट? किसकी बात कर रहे हैं? मोनेरा जगत की बात कर रहे हैं, क्योंकि जो सारे जीवाणु हैं, सारे बैक्टीरिया हैं, कहाँ पाए जाते हैं वो? मोनेरा किंगडम में पाए जाते हैं, ठीक है। हम्म तो अब ये जो बैक्टीरिया है, तो ये कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जो हमारे लिए बहुत ज्यादा अच्छे हैं भाई, हमारे फ्रेंडली होते हैं, हाँ, जो हमारे लिए यूजफुल होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे बदमाश भी होते हैं जो हमारे लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल होते हैं, ठीक है, बहुत नुकसान पहुंचाते हैं हमारे को। तो यूजफुल बैक्टीरिया का एग्जाम्पल बहुत कॉमनली आप अपने घर में देख सकते हो। जल्दी बताओ कौन सा है वो? हाँ, कौन सा एग्जाम्पल है? हाँ, अरे किचन में जाओ, दूध से दही बनाओ। हाँ, दूध से दही का बनना, ठीक है। कौन सा बैक्टीरिया? लैक्टोबैसिलस, हाँ ठीक है। और अगर हम हार्मफुल बैक्टीरिया की बात करते हैं, ठीक, हार्मफुल बैक्टीरिया की बात करें अगर हम, तो माइकोबैक्टीरियम, हम्म जगह ही नहीं बची, माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया, ठीक है, ये हार्मफुल बैक्टीरिया में आता है और इससे क्या होता है? ट्यूबरक्लोसिस होता है। ये जो ट्यूबरक्लोसिस है ये बीमारी का नाम है, यानी कि टीबी, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी, ठीक है। हम्म तो ये वो बैक्टीरिया है जो टीबी का रोग बनाता है हमारे शरीर में, ओके। और इसके साथ साथ एक अच्छा एक बुरा बैक्टीरिया देखा हमने। अब एक कॉमन आता है ई कोलाई, एस्चेरिया कोलाई, ठीक है, ई कोलाई आते हैं हमारे मिस्टर ई कोलाई, ठीक है। अब ये जो ई कोलाई है ना, ये क्या है? ये अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है, हाँ, तो ये हमारी बॉडी में मौजूद होता है। हम्म, अब अगर ये कम क्वांटिटी में है, मतलब जितने इसके नंबर होने चाहिए उतने में है, तो ओके, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन बेटा अगर ये अपनी क्वांटिटी से बहुत ज्यादा हो गए, इन्होंने अपनी फैमिली को आगे बढ़ा लिया, तो बेटा आपके लिए बहुत नुकसानदायक होने वाला है ये, ठीक है। हम्म उससे क्या होता है, अपने को इन्फेक्शन हो जाते हैं, ठीक है, फीवर आ जाता है, तो वो इसी एस्चेरिया कोलाई की वजह से आता है, ओके। और, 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 और क्या है, चलो एक साल्मोनेला नाम का भी होता है एक बैक्टीरिया, हाँ होता है ना, हाँ, वो किस लिए होता है, उससे भाई डायरिया हो जाता है, हाँ ठीक है, ओके। इसमें बस इतना ही, आगे बढ़ते हैं, मोनेरा जगत के गुणों की बात करते हैं, हम्म कि मोनेरा जगत के गुण क्या हैं, तो इनके गुण क्या है भाई? हम्म मोनेरा जगत के गुण, चलो इनके गुण भी देख लेते हैं। आ, अगर हमने गुणों की बात करी थी तो क्या बात करी थी हमने? सबसे पहले क्या देखा था? कोशिका, इसका केंद्रक देखा था हमने सबसे पहले, ठीक है, केंद्रक देखा था ना सबसे पहले हमने इसका, हाँ, केंद्रक क्या था इसका? अस्पष्ट था, अस्पष्ट। हम्म अस्पष्ट, ठीक है, मतलब कि वो क्लियर नहीं था। हम्म ओके, फिर केंद्रक के बाद हमने क्या देखा था? कोशिका झिल्ली देखी थी हमने, ठीक है, कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली क्या होती है? हाँ, सेल मेम्ब्रेन। तो इसकी सेल मेम्ब्रेन कैसी थी? आवास के, इसका जो आवास होता है, मतलब इसका हैबिटेट होता है, उसके अनुसार होती है। हाँ, आवास के अनुसार। हाँ, क्या होती है? अलग अलग, अलग अलग, ठीक है, ओके। और, और क्या देखा था हमने? फिर हमने देखा था केंद्रक, हाँ, केंद्रक झिल्ली, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो हमने क्या बात करी थी, जब ये अस्पष्ट है यानी कि ये प्रोकैरियोटिक है, तो इसका मतलब इसके पास केंद्रक झिल्ली नहीं है, तो यहाँ पर नहीं है केंद्रक झिल्ली। हम्म? उसके बाद क्या बात करी थी हमने? आ, इसके बाद हमने क्या बात करी थी भाई? फिर हमने इसके पोषण के बारे में बात करी थी ना, पोषण, ठीक है। तो इसका पोषण क्या था? ये स्वपोषी भी थे, हाँ, स्वपोषी, ठीक है, और परपोषी, ठीक है। तो हमने ये मेन चीजें इसमें नोटिस करी थी। हम्म ओके, तो ये क्या है? ये मोनेरा जगत के गुण हैं। हम्म तो जब भी इन गुणों की बात आएगी तो हम क्या समझेंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं? बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़े। हाँ, बहुत देर से ये अपने आप खुले जा रहा था। हाँ चलो कोई बात नहीं, अब खुल गया है तो इसको देख लेते हैं। ओके, कौन सा कलर ले? हम्म आ, चलो ब्लू कलर ले लेते हैं, ठीक है। हम्म चलो अब इनका प्राकृतिक आवास यानी कि नेचुरल हैबिटेट, ठीक है, उसके बारे में देखते हैं। सभी बैक्टीरिया मोनेरा, मोनेरा जगत के अंतर्गत आते हैं। मैंने क्या बोला था अभी कि अगर जहां बैक्टीरिया की बात हो रही हो तो समझ जाना कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, मोनेरा जगत की बात कर रहे हैं, ठीक है। हम्म अब देखो चैटिंग नहीं करो आप लोग, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई कर लो। हम्म हाँ, सबको हाय हेलो है, ठीक है। चलो, सब मोनेरा जगत के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। ये सूक्ष्म जीवी यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में सर्वाधिक संख्या में, मैंने क्या बोला था देखो स्टार्टिंग में कि ये जो बैक्टीरिया होते हैं, जो बैक्टीरिया क्या कहते हैं हम, जीवाणु, ये सबसे ज्यादा संख्या में पाए जाते हैं। हम्म, लगभग सभी स्थानों पर पाए जाते हैं, सभी जहां पे कोई नहीं जा सकता ना वहां पर ये मिल जाते हैं। ये जनाब ऐसे हैं। चलो, मुट्ठी भर मिट्टी में सैकड़ों प्रकार के बैक्टीरिया देखे जाते हैं। सोचो मुट्ठी भर, यानी कि ये मेरा हाथ है ना, इसको मैं ऐसे मुट्ठी कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं रेत ऐसे मुट्ठी में उठा लूं, सोचो इतनी सी जगह में कितने सारे बैक्टीरिया होंगे। हाँ, सैकड़ों, सोच भी नहीं सकते। ये गर्म जल के झरनों, मरुस्थल, बर्फ एवं गहरे समुद्र जैसे विषम एवं प्रकृति प्रतिकूल हाँ वास स्थानों जहां पर दूसरे जीवों का रहना मुश्किल है, वो सोच भी नहीं सकते कि भाई मैं वो उस जगह जाऊं। ऐसे जीव जो वहां नहीं जाना चाहते ये वहां भी चले जाते हैं। क्या बात है इनकी, है सही है भाई। मेरा तो जहां मन नहीं करेगा मैं तो नहीं जाऊंगी। और ऐसी जगह मरुस्थल वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं, बहुत गर्मी होती है भाई। चलो, कई बैक्टीरिया तो अन्य जीवों पर या उनके भीतर परजीवी के रूप में रहते हैं। भाई ये बोल रहा है कि कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको फ्री का कोई भी मिल जाए तो उनसे जाके चिपक जाते हैं, तो मैं तो नहीं छोड़ूंगा मैं ऐसे उनका, उनके ऊपर मस्त रहो, खाओ पियो, ठीक है, मस्त आराम फरमाओ, है ना। उनका जितना भी पोषण है, न्यूट्रिशन है, उनकी बॉडी से लेते रहो लेते रहो, फ्री फंड में है, ले लो सब, है ना। तो ये ऐसे होते हैं कई बैक्टीरिया, ठीक है ना। तो मजे लेते हैं ये वहां पे, हम्म, ठीक है। पर जीवी यानी कि पर मतलब दूसरा, जीवी मतलब जीव, यानी कि ये दूसरे जीवों के ऊपर रहते हैं और वहां पे फिर मजे करते हैं, खाते पीते हैं फ्री फंड में, ठीक है। ऐसे अपने आसपास ही कुछ लोग होते हैं ना जो हमारे साथ क्यों जुड़े हुए होते हैं, उनका मतलब निकलता है। हाँ, जब मतलब निकल जाता है तो वो हमको टाटा बाय बाय बोल जाते हैं, होते हैं ना ऐसे लोग। तो ये भी बिल्कुल वैसा ही है कि जब तक मतलब है ये परजीवी बन के, मतलब जो दूसरा जीव है उसके ऊपर रहेगा, जब इसका मतलब वहां खत्म हो जाएगा तो इसको टाटा बाय बाय बोल गए, ये भी निकल जाएगा पतली गली से। चलो आगे बढ़े। हाँ चलो, इसके बाद हमारे पास आते हैं मिस्टर बैक्टीरिया। इसकी भोली शक्ल पे बिल्कुल मत जाना, बिल्कुल मत जाना इसकी शक्ल पे। हम्म, दिखने में कितना सुंदर और प्यारा सा लग रहा है ना कि इसको हम एक काम करते हैं तो गोद में लेके ऐसे ऐसे खिला लेते हैं, हैं जो छोटे बच्चे अच्छे लगते हैं। हाँ ऐसे यही, लेकिन अगर ये हाथ में आके बैठ गया ना, बीमार कर देगा, इसलिए सोचना मत इसको, इसके बारे में कुछ भी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हमारे पास क्या आता है, बैक्टीरिया की संरचना देखते हैं हम। हम्म, तो भाई बैक्टीरिया की अगर संरचना की बात करें तो सबसे अंदर की जो लेयर होती है हम वो बनाते हैं सबसे पहले। आ, अरे यार, सबसे अंदर की लेयर बनाते हैं हम, जो ऐसे करके ऐसे करके ऐसे होती है, ठीक। इस लेयर को क्या कहेंगे अपन? हम इसको क्या बोलेंगे बच्चा पार्टी? हम्म बताओ जल्दी बताओ क्या बोलेंगे इसको हम? प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली, जिसको हम क्या बोलेंगे? Plasma membrane, plasma membrane. Okay बेटा, अब ये जो लेयर है ना, इसके ऊपर एक और लेयर होती है। हाँ, आ, कौन सा कलर लें? चलो ब्लू ले लेते हैं। इसके ऊपर एक और लेयर पाई जाती है इस तरीके से। लो जी, बन गई दूसरी लेयर। हाँ, अब ये जो दूसरी लेयर है ये क्या कहलाती है? चलो इसी से लिख देते हैं। ये जो दूसरी लेयर है ये कहलाएगी कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल। ओके, यानी कि सेल वॉल। ये क्या करती है सेल वॉल? ये इसको सुरक्षा प्रदान करने का काम करती है। हम्म हमारी सेल वॉल कौन होते हैं? हमारे माँ बाप है ना, जो हमको सुरक्षा प्रदान करते हैं। हाँ, सबसे ज्यादा हम अपनी माँ को देखते हैं कि वो हमारे लिए कैसे एकदम रहती है, हर चीज से दूसरों से लड़ने के लिए भी तैयार रहती है। हाँ, वो क्या है? हमारी सेल वॉल है। हाँ हाँ, ऐसी ये इसकी सेल वॉल है जो दूसरों को ऐसे ऐसे करके फटाफट भगा देती है, पास मत आना। हम्म चलो इसके बाद क्या होता है ना बेटा, इस बार ग्रीन कलर से बनाते हैं। हाँ, इसके बाद एक और लेयर पाई जाती है, ऐसे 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 डॉट डॉट होती है। वो जो लाइन बन रही है ना उस पर ध्यान मत देना है, डॉट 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 करके बना रही हूँ मैं, ऐसे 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 करके, क्योंकि फिर टाइम लग जाएगा बनाने में। आप बोलोगे मैम इतना टाइम लगा रहे हो बनाने में आप तो। ठीक है, ये एक लेयर होती है। क्या बोलते हैं बेटा इस लेयर को बताओ? हम्म कहाँ लिखे? यही लिख दे। क्या नाम है इस लेयर का? ये कुछ ही बैक्टीरिया में पाई जाती है, सारे बैक्टीरिया में नहीं होती है, सिर्फ कुछ गिने चुने बैक्टीरिया में पाई जाती है। हम्म इसको हम कहते हैं ग्लाइको ग्लाइको कैलिक्स।
कैलेक्स, ठीक है। क्या बोला हमने इसको? ग्लाइकोकैलेक्स बोला, ठीक है। ये कुछ बैक्टीरिया में मिलती है, सब में नहीं मिलती है, ओके। हाँ चलो इसके बाद भाई अब ये जो बैक्टीरिया है ना, चलो इसके पास तीनों लेयर्स आ गई। अब इसका मन कर रहा है मैं इधर से उधर घूम लेता हूँ, इधर से उधर घूम लेता हूँ, पर जब ये इधर से उधर घूमेगा कैसे? इसके पास तो पैर ही नहीं है। हाँ कैसे जाएगा ऐसे फिसल के? बताओ, अगर हमारे हाथ पैर नहीं होते तो हम कैसे जाते हैं? हम भी तो ऐसे ही फिसल के जाते हैं ना, हैं? कैसे जाएगा ये? इसके पास पूंछ है, ये अपनी पूंछ से जाएगा, ऐसे करके पूंछ है इसकी, बहुत हेल्प करती है इसकी पूंछ। ऐसी तीन संरचनाएं होती हैं इसके पास जो इसको गति करने में मदद करती हैं, इसकी मूवमेंट में मदद करती हैं। तो ये जो पहली संरचना होती है वो इस तरीके से होती है, जिसको क्या नाम दिया जाता है? फ्लैजेला, ठीक है। क्या कहलाया ये? फ्लैजेला कहलाया, ठीक। उसके बाद एक और संरचना होती है जो इस तरीके से पाई जाती है इसकी बॉडी के बाहर, ऐसे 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 करके ऐसे पाई जाती है, ठीक है। ये क्या होती है? हम्म ये कौन सा कलर उठाएं? ये कहलाएगी पाइलस। हम्म क्या कहलाया ये? पाइलस। अब इसी की तरह एक और संरचना होती है, तो लंबे लंबे होते हैं, वो छोटे छोटे से होते हैं, वो छोटे छोटे से होते हैं, ठीक है। ग्रीन नहीं, वहां दिख, दिखेगा नहीं ना, ओके। तो वो क्या होता है? वो छोटे छोटे से, अरे यार तो ब्लू ही आ गया, वो छोटे छोटे से होते हैं, छोटे छोटे से, ऐसे बॉडी के ऊपर छोटे छोटे से होते हैं, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं सीलिया, ठीक है। पक्ष, पच्छमाभ है ना, पच्छमाभी, सीलिया, ओके। चलो अब इसके चलने का भी हमारे पास इंतजाम हो गया, अब ये चलने भी लग जाएगा, लेकिन इसको एनर्जी भी तो चाहिए ना, चलने के लिए एनर्जी भी तो चाहिए, वरना कैसे चलेगा ये? हाँ तो भाई एनर्जी के लिए भी इसने एक जुगाड़ कर लिया। इसके पास एक इस तरीके की संरचना मौजूद है, ऐसे वाली, हाँ। इसको क्या बोला? मीजोसोम, ठीक है, मीजोसोम, जो क्या करती है? ऊर्जा प्रदान करने का काम करती है। क्या करती है ये? ऊर्जा, ऊर्जा प्रदान करने का काम करती है। चलो अब इसको एनर्जी भी मिल गई। अब भी क्या, अब भी इसके डीएनए का क्या, इसका आनुवंशिक पदार्थ का क्या? हाँ तो भाई इसके अंदर ऐसे फैला हुआ है, ऐसे फैला हुआ एक संरचना मिलती है, ऐसे मस्त फ्री में लेटा हुआ है, मजे कर रहा है, ठीक। तो इस संरचना का क्या नाम है? ये क्या है? अंतः अंतः आनुवंशिक पदार्थ, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियोइड, ठीक है, जिसको हमने क्या कहा? न्यूक्लियोइड कहा। इसी तरीके से एक यहाँ पर ऐसे ऐसे करके कुछ एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ये होता है बाह्य, ये क्या हुआ? अंतः, ये क्या हुआ? बाह्य, ठीक है। इसको क्या नाम दिया? इसको नाम दिया हमने प्लाज्मिड, ठीक है, इसको क्या नाम दे दिया हमने? प्लाज्मिड नाम दे दिया। चलो ये भी हो गया। अब बेटा इसमें एक और स्ट्रक्चर पाया जाता है, पता है आपको कौन सा? ऐसे ऐसे करके होता है। अब बोलोगे मैम आपने तो जीरो दे दिया, जीरो नहीं है ये, राइबोसोम है ये, ठीक है, कौन सा? सेवेंटी एस, ओके। तो भाई ये है, देख लो अच्छे से हमारा बैक्टीरिया है ना, खूबसूरत। लेकिन मैंने पहले कहा था इसकी खूबसूरती पे मत जाना, बहुत खतरनाक चीज है ये। हम्म, चलो एक बार फिर से समझा दूं फटाफट। सबसे पहली जो लेयर होती है क्या कहलाती है वो? प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक। उसके बाहर जो लेयर पाई जाती है वो क्या कहलाई? सेल वॉल कहलाई, ठीक। उसके बाहर एक और लेयर होती है, हम्म, जो कुछ बैक्टीरिया से मिलती है, क्या है वो हमारी? ग्लाइकोकैलिक्स, ठीक है। अब इसके पास तीन संरचनाएं होती है इसकी चलने में मदद करने के लिए, शिनचैन की तरह, ठीक है। शिनचैन देखा है ना कैसे चलता है वैसे, ठीक है। बातें नहीं करो बेटा, पढ़ाई पे ध्यान दे लो, हम्म, ठीक है। कौन सी? फ्लैजिला, पाइलस और सीलिया, ये तीन संरचनाएं होती है जिसकी मदद करती है चलने में। फिर चलने के लिए इनको एनर्जी की जरूरत होती है, जिसके लिए इनके पास क्या है? मीजोसोम है, जिसके लिए इनके पास, ठीक है। मीजोसोम के बाद इनके पास आनुवंशिक पदार्थ भी तो होना चाहिए, हम्म, जो ये अपने आप बच्चों में आगे पास करेंगे, क्या पास करेंगे वरना। तो भाई दो होते हैं, एक होता है अंतः, एक होता है बाह्य। हाँ, अंतः वाले को क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोइड, और बाह्य को क्या बोलेंगे हम? प्लाज्मिड। उसके बाद इनके पास जो राइबोसोम्स होते हैं जीरो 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 जो आप समझ रहे हो, वो सेवेंटी एस होते हैं। तो ये हमारा क्या है? बैक्टीरिया, ठीक। आगे बढ़े। हम्म, हम इनके अंदर कोशिकांग नहीं होते हैं, इस चीज का ध्यान रखना आप, ठीक है। आप लोगों ने प्रीवियस क्लास में भी पढ़ा होगा ना कोशिकांग, तो इसके अंदर कोशिकांग मौजूद नहीं होते हैं। और तो कुछ नहीं रह गया, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, संरचना के आधार पर क्या है? संरचना के आधार पर बैक्टीरिया के प्रकार, ओके। तो बैक्टीरिया को उनके आकार के आधार पर चार समूहों में बांटा गया है, ठीक। पहला क्या है? गोलाकार कोकस। गोलाकार, देखो नाम से समझो इसके, हाँ नाम से समझो, गोलाकार मतलब गोल, तो कैसा हुआ ये? गोल, ठीक है, ऐसे करके, ठीक। फिर दूसरा है छड़ाकार, यानी कि छड़के जैसा। देखो ये जो कॉमा वाला है ना, ये इसको यहां छोड़ दो, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं, ये गलती से वहां पे आ गया है। ठीक है, छड़ाकार मतलब जो छड़, छड़ी जो होती है ना, हाँ ऐसे करके छड़ाकार। वृब्बियम यानी कि कॉमा के शेप में, ये जो यहाँ था ना वो इसका पार्ट था, वो ऊपर ही छूट गया वहां पे एडिट करते हुए। ठीक है, यानी कि जो कॉमा के वैसे ऐसे कॉमा होते हैं ना, कॉमा के जैसा, ठीक है, कॉमा कैसा ऐसे तो होता है ना, देखो तो ये ऐसे होते हैं, ठीक है। हाँ, फिर सर्पिल स्पाइरलम, स्पाइरल, ठीक है, कैसा होता है स्पाइरल? हम्म, ऐसा ही होता है ना। हम्म, तो देखो इस तरीके से गोलाकार हो गया, ठीक है, स्पाइरल हो गया, ठीक है, कॉमा हो गया और छड़ाकार हो गया, सब आ गए यहाँ पे। हम्म, आई चलो आगे बढ़ते हैं। बैक्टीरिया, ओके, चलो बैक्टीरिया की बात करते हैं, कर ही रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बैक्टीरिया कितने प्रकार के होते हैं। हम्म, कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला कौन सा आ गया हमारा? कौन सा आएगा पहले बताओ, जल्दी जल्दी बताओ कौन सा आएगा पहले? आद्य बैक्टीरिया, आद्य क्या बोलोगे? आद्य बैक्टीरिया, हाँ बैक्टीरिया, ठीक है, ये हो गया। ओके, दूसरा कौन सा हुआ? You bacteria, ठीक है, दूसरा क्या हुआ? You bacteria, ठीक। आद्य बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं अपन? आर्की बैक्टीरिया, हाँ आर्की बैक्टीरिया, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया। और ये क्या है? ये तो अपना है ही you bacteria, ठीक है। ओके, अभी जो आर्की बैक्टीरिया होते हैं इनमें क्या होता है? इनमें विशेष प्रकार की कोशिका भित्ति होती है। हाँ, इनमें क्या होती है? विशेष प्रकार की यानी कि स्पेशल सेल वॉल होती है, ठीक है, ओके। और उनमें क्या होता है? इनमें कौन आते हैं? प्रकाश संश्लेषी आते हैं इसमें, संश्लेषी, ठीक है। और क्या आ गए इसमें? परजीवी आ गए, हाँ, और मृतोपजीवी आ गए, है ना, ठीक है। फिर अब ये जो आद्य बैक्टीरिया है इसको तीन ग्रुप में फिर से डिवाइड कर दिया, तीन ग्रुप में इसको डिवाइड किया, ठीक है। कौन से है वो तीन ग्रुप बताइए? हेलेफी, हाँ, और दूसरा क्या है? पहला हेलेफी हो गया, दूसरा मेथनोजन, ठीक है, तीसरा क्या हो गया? थर्मो, क्या हुआ बताओ जल्दी, थर्मो क्या हुआ? ये हुआ थर्मो एसिडो, थर्मो एसिडोफिलस, ठीक है, हेलेफी, मेथनोजन, थर्मो एसिडोफिलस, ठीक है। तो ये जो हेल्फी है, हेलेफी है, ये जो हेलेफी है इसमें क्या आते हैं? हम्म, लवणीय, लवणीय जल, ठीक है, इसमें ये आते हैं। अभी जो मेथनोजन होता है ये कहाँ होता है? ये घास खाने वाले, घास खाने वाले पशुओं में, ठीक है, उनके किसमें होता है? उनके रुमेन में होता है। कहाँ हुआ? उनके रुमेन में होता है, ठीक है, उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में होता है ये, ठीक है। हम्म, जिससे क्या बनता है? मीथेन गैस बनती है उनके गोबर में, है ना। तो मीथेन गैस किस लिए काम आती है? वो क्या होती है? जैव गैस होती है ना। हाँ, फिर अब देखो यहाँ थर्मो से समझो, थर्मो से मतलब गर्म, हम्म, केमिस्ट्री में पढ़ाया ना, यानी कि गर्म पानी के झरने, ठीक है, गर्म पानी के झरने। उफ, क्लियर यहाँ तक सबको? हाँ, आगे बढ़े। ओके बच्चा पार्टी, अब बात करते हैं चलो you bacteria की हम। तो बेटा you bacteria को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। कौन से दो पार्ट है भाई? स्वपोषी, स्वपोषी, ठीक है, यानी कि ऑटोट्रॉप्स जो अपना खाना खुद बनाते हैं, हम्म, और दूसरा कौन सा है? विषमपोषी, ठीक है, जो अपने खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड रहते हैं, ठीक है, यानी कि हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। अब ये जो स्वपोषी है इसको फिर से दो भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है, दो भागों में डिवाइड कर दिया। तो भाई पहला भाग कौन सा आया? हाँ, तो पहला भाग हमारा आया प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी, स्वपोषी, ठीक है। और दूसरा कौन सा आया बेटा? रसायन संश्लेषी स्वपोषी, स्वपोषी, ठीक है। अब देखो प्रकाश संश्लेषी क्या होते हैं? जो लाइट की हेल्प लेके अपने लिए खाना बनाते हैं, ठीक है, है ना। और रसायन संश्लेषी क्या होते हैं? जो अपने आस पड़ोस से, मतलब अपने सराउंडिंग से क्या करते हैं, वो केमिकल्स को ले लेते हैं, हुँ? और फिर उन केमिकल्स की हेल्प से क्या करते हैं, खाना बनाते हैं। पता नहीं कैसे खाते हैं ना केमिकल्स। चलो फिर प्रकाश संश्लेषी का एग्जाम्पल क्या होगा? साइनोबैक्टीरिया, हम्म, और इसका क्या हुआ? एनाबीना, ठीक है। अब चलो विषमपोषी को देखें, ये क्या कहना चाह रहा है हमसे। तो विषमपोषी क्या बोल रहा है कि भाई मैं भी दो टाइप का हूं, पहला परजीवी, ठीक है, यानी कि जो दूसरे की बॉडी पे रहते हैं, परजीवी, दूसरा जीव, हाँ। और फिर बोला भाई मैं दूसरा भी हूँ, दूसरा क्या हूं मैं? मृतोपजीवी हूँ, मृतोपजीवी, ठीक है, जो मृत होते हैं उनमें और जो मिट्टी में भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो बच्चा पार्टी ये हमारे दोनों टाइप के बैक्टीरिया हो गए। चलो इन्हें थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं, हमसे क्या कह रहे हैं अभी, और भी कुछ कह रहे हैं हमसे, पता है। पढ़ाई में ध्यान दो, पढ़ाई में बिल्कुल हिलना नहीं है, ठीक है। आ रहा है समझ में क्या बोल रही हूँ मैं, क्या बोल रही हूँ बताओ, दे रहे हो ध्यान? हम्म, ध्यान नहीं दोगे ना कुछ समझ में नहीं आएगा, बोलोगे मैम आप गाड़ी भगा रही हो, ये कहोगे फिर। पढ़ लो, ठीक है। NEET में क्या लिखोगे फिर? हाँ, NEET की तैयारी कर रहे हो ना अभी से आप लोग? हम्म हम्म ओके। चलो इसके बाद आधे बैक्टीरिया के बारे में बात करते हैं। तो जी देखो ये ऐसे जीवाणु हैं, ये जीवाणु ऐसे जो वातावरण में रह सकते हैं जहां अन्य जाति नहीं पनप सकती। ये ऐसे खूंखार ये जीव हैं कि भाई जहां ये आसपास होते हैं वहां कोई नहीं जाता, और जहाँ कोई नहीं जा पाता ये वहाँ भी चले जाते हैं, ठीक है। जैसे गर्म झरने हो गए, अत्यधिक लवणीय जल हो गया, ठीक। फिर ये जो आधे बैक्टीरिया होते हैं ना, दूसरे बैक्टीरियाओं से ये अलग होते हैं। क्यों? इनकी कोशिका भित्ति की संरचना एक दूसरे से इनको अलग बनाती है। मैंने कहा था ना, आवास के अनुसार ये अपनी क्या करते हैं, इनकी कोशिका भित्ति उस हिसाब से बनी होती है। हम्म? ये लक्षण उन्हें प्रतिकूल अवस्था में जीवित रखने के लिए उत्तरदायी हैं, ठीक है। देखो मिथेनोजेन का मैंने बताया था ना, मिथेनोजेन अनेक रूमेंट पशुओं जैसे गाय और भैंस की आंतों में पाए जाते हैं, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर, ठीक है। तथा इनके गोबर से मीथेन यानी कि जैव गैस का उत्पादन होता है, ये बताया था। हम्म तो फिर अभी समझ में आ गया, भूलना नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं भूलना है। चलो भाई you bacteria भी देख ले, बेचारा कब से हमारा इंतजार कर रहा है ये। तो you bacteria को हम कहते हैं ट्रू बैक्टीरिया यानी कि सत्य जीवाणु। ओके चलो देखते हैं ये जनाब हमसे क्या कहना चाह रहे हैं। तो ये बोल रहे हैं कि भाई इनकी जो कठोर कोशिका भित्ति होती है ना और कशाब होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इसी के थ्रू इनकी पहचान होती है कि भाई अगर उनके अंदर ये दोनों क्वालिटी हैं, नंबर वन और नंबर टू, तो इसका मतलब कि मैं क्या हूँ, ट्रू बैक्टीरिया हूँ। हम्म नील हरित शैवाल जिसको हम क्या कहते हैं, साइनोबैक्टीरिया, ये क्या होते हैं, अकशिभिक होते हैं तथा इनमें हरे पादपों के जैसे पर्णहरित ए, पर्णहरित क्या होता है बेटा, क्या होता है पर्णहरित, जल्दी बताओ क्या होता है? हाँ अरे बच्चा क्लोरोफिल ए पढ़ा है ना ये, हम्म जो कि प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी होते हैं, ठीक है। ये फिर चलो साइनो जीवाणु एक कोशिकीय होते हैं, कॉलोनियल होते हैं, तंतुमय होते हैं, लवण जलीय होते हैं, समुद्री अथवा स्थलीय भी होते हैं। ये क्या है, इनका नेचुरल हैबिटेट है, ठीक है। इनकी जो कॉलोनी होती है ना वो क्या होती है, झिल्ली नुमा आवरण से ढकी हुई होती है। झिल्ली क्या मतलब मेम्ब्रेन है ना। हम्म इनमें उपस्थित हेट्रोसिस्ट वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। हम्म, स्थिरीकरण मतलब को स्थिर करते हैं, ठीक है। जैसे उदाहरण क्या है इनका, नॉस्टॉक हो गया और दूसरा क्या हो गया, एनाबेना हो गया, ठीक है। तो बेटा ये क्या है, इसके दो एग्जाम्पल हो गए। हम्म यहाँ तक कोई कंफ्यूजन किसी को? आगे बढ़ाएँ फटाफट अपनी गाड़ी, चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमारे पास देखो क्या है, जबकि रसायन संश्लेषी जो होते हैं, जो हमने दूसरे टाइप के बताए थे, हाँ रसायन संश्लेषी उनको क्या कहते हैं, कीमोसिंथेटिक कहते हैं उनको, क्या कहते हैं, कीमोसिंथेटिक, ठीक है। ये जीवाणु क्या करते हैं, नाइट्रोजन, नाइट्रेट, नाइट्राइट एवं अमोनिया आदि अकार्बनिक पदार्थों को पदार्थों को, ठीक है, अकार्बनिक पदार्थों को क्या करते हैं ये? ऑक्सीकृत कर देते हैं। हम्म फिर उनसे जो मुक्त ऊर्जा का उनसे जो ऊर्जा मुक्त होती है, हमको मिलती है, उसका क्या करते हैं? उपयोग ये एटीपी उत्पादन के लिए कर देते हैं कि लो भैया अब एटीपी जनरेट हो गई, ठीक है। फिर क्या कर रहे हैं ये? नाइट्रोजन, फास्फोरस, आयरन व सल्फर जैसे पोषकों के पुनर्चक्रण में भी अहम भूमिका निभाते हैं। पुनर्चक्रण मतलब रिसाइकलिंग, ठीक है, उसमें भी हेल्प करते हैं। गॉट इट? कोई डाउट यहाँ तक? यहाँ तक सारा कंसेप्ट क्लियर है? और डाउट हो तो क्या करना है अपने को? Doubtnut करना है, ठीक है। यही तो हम मिलेंगे आपको। हम्म ठीक है, मिलिए इनसे। इसकी भोली शक्ल पे बिल्कुल नहीं जाना है, मैंने पहले ही बताया था आपको। बहुत खतरनाक इंसान, इंसान नहीं है, जीव है, बहुत खतरनाक है ये। दिखाई नहीं देगा लेकिन बहुत कुछ बिगाड़ देगा, बीमार कर देगा आपको। चलिए आगे बढ़े। हम्म आ, सर प्रथम इनको किसने देखा था? हम्म दिख तो गया ही होगा आपको यहाँ पे, हमारे mister hero Anton van Leeuwenhoek ने इनको सबसे पहले देखा था। मिलना चाहेंगे आप उनसे? हाँ, आगे देखो कितने खुश होकर आएँगे आपसे मिलने के लिए। इनको हेलो बोलो, हेलो लिखो फटाफट कमेंट में, हेलो सर, ठीक है। Hello mister Anton van Leeuwenhoek ji, पूछिए कैसे हैं आप? चलो आगे बढ़े। हाँ चलो अब जनन की बात करते हैं हम। तो बैक्टीरिया जो होते हैं मुख्य रूप से कोशिका विभाजन यानी कि सेल डिवीजन द्वारा अपना जनन करते हैं, ठीक है। कभी-कभी विपरीत परिस्थितियों में ये बीजाणु बनाते हैं, बीजाणु यानी कि स्पोर्स बनाते हैं। ये देखो लैंगिक जनन भी कर रहे हैं भाई, ये लैंगिक जनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर रहे हैं, ठीक है। जिनमें क्या होता है, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए का क्या हो रहा है, स्थानांतरण हो रहा है, यानी कि ट्रांसफर हो रहा है। भाई ये इतने मल्टी टैलेंटेड है ना, अब तो मुझे लग रहा है मुझे भी मल्टी टैलेंटेड होना पड़ेगा, कई सारी चीजें एक साथ पढ़ानी पड़ेंगी आपको, बहुत मल्टी टैलेंटेड है ये। चलो अब थोड़ा जनन के बारे में देख लेते हैं। हाँ ये एक दो तरीके से होता है, हमने अभी बात करी, ठीक। पहला क्या है, पहला है कोशिका विभाजन, ठीक है, कोशिका विभाजन यानी कि सेल डिवीजन, ठीक है, सेल डिवीजन। यहाँ पे क्या हो रहा है, सेल जो होती है, एक सेल जब ब्रेक हो जाती है, एक सेल टूट कर दो में बदल जाती है, है ना। अब जब यहाँ पे कोशिका विभाजन की बात हो रही है तो बेटा इसका मतलब क्या है ये, हाँ अलैंगिक जनन की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, अलैंगिक। हम्म अलैंगिक जनन की बात हो रही है, है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, ये एक कोशिका है, इसमें विभाजन हो रहा है जब, हाँ सेल डिवीजन हो रहा है, दो में बदल रही है देखो, ठीक है। पहला तो ये हो गया। दूसरा हमने क्या, बीजाणु बनाते हैं कभी कभी, है ना, यही बात करी हमने, बीजाणु के द्वारा जनन, ठीक है, बीजाणु यानी कि स्पोर द्वारा जनन। यहाँ पे क्या होता है, हाँ यहाँ पर आ, जब आ, प्रतिकूल परिस्थितियां होती हैं, हाँ दूसरे पेन से लिख देते हैं, चलो, प्रतिकूल पर हम्म, परिस्थिति, परिस आ, परिस कैसे लिखते हैं, परिस्थितियों, परिस्थितियों, ठीक है, परिस्थितियों, जब प्रतिकूल परिस्थितियों, परिस्थिति जो है आती है, हाँ आती है इनके पास, तो ये क्या करते हैं, देखो अब सपोज करो ये है, हाँ ये लाइन फिर से गलत हो गई, ठीक है, इस तरीके से इसने अंदर ही अंदर क्या कर लिया, जनन कर लिया, ठीक है। फिर जब इनके अनुकूल परिस्थिति आई, मतलब जो इनको चाहिए थी वो यहाँ पर आ गई, तो ये इस तरीके से फट जाता है, खुल जाता है। ये ऐसे होते हैं भरे हुए, है ना, ये भरे हुए होते हैं। फिर ये क्या करते हैं, ये इस तरीके से बाहर निकल जाते हैं सब, या देखो हवा में फैल गए, ऐसे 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 हवा में फैल जाते हैं, ठीक है। चलो, और तीसरा क्या है फिर हमारे पास, एक और भी तो आता है, लैंगिक जनन के बारे में हमने बात करी थी अभी। लैंगिक जनन करते हैं ये, हाँ, यानी कि जहां बात क्या हो रही है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की हो रही है, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। यहाँ पर क्या करते हैं ये, यहाँ पर क्या कर रहे हैं बताओ, यहाँ पर ये दो बैक्टीरिया आके ऐसे जुड़ जाते हैं, ठीक है, ऐसे ही जुड़ गए। ये क्या है, इनका आनुवंशिक पदार्थ है इसके अंदर, हाँ, अब ये जो आनुवंशिक पदार्थ है, ये क्या होगा, ये एक्सचेंज हो जाता है यहाँ पे। फिर जब ये एक्सचेंज हो जाता है तो ये एक में बन जाते हैं इस तरीके से। लो जी, ये नया बैक्टीरिया बन गया। क्या दिक्कत हुई बताओ इसमें? हाँ कुछ नहीं ना, था ना कितना सिंपल सब कुछ मोनेरा जगत के बारे में। अभी सब कुछ क्लियर हो गया। चलो सबसे पहले आता है हमारे पास प्रोटिस्टा जगत, ठीक है। तो ये जो प्रोटिस्टा जगत होता है, यहाँ पर जो जीव हैं, हम्म, अगर हम इनके जीवों की बात करते हैं, ये जो जीव हैं ये क्या होते हैं, जल्दी जल्दी बताइए इनके क्या गुण हैं। अगर हम इनके गुणों के ऊपर जाते हैं तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इनके, कैसे पहचानोगे कि ये जो है ये मोनेरा में आते हैं, ये ये प्रोटिस्टा में आते हैं, फंजाई में है, प्लांटी में, एनिमेलिया में, किसमें? कुछ तो स्पेशल कैरेक्टर्स होंगे सबके अंदर, है ना। हम्म चलो, तो एक जीव के अंदर सबसे पहली चीज क्या देखी जाएगी भाई, कि वो एक कोशिकीय होने चाहिए। हम्म क्या एक कोशिकीय, ठीक है। उसके बाद ये जो एक कोशिकीय जीव हैं, तो हमने क्या बात करी थी कि भाई इनके अंदर एक केंद्रक भी मौजूद होता है। केंद्रक मतलब, चलो एक कोशिकीय मतलब क्या होता है, यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर, ठीक है, ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं कि भाई जो ये एक कोशिकीय जीव हैं, ठीक है, तो ये क्या होते हैं, ये यूकैरियोटिक भी होते हैं, ठीक है। ये क्या हो गए, यूकैरियोटिक हो गए, यूकैरियोटिक, ठीक है। जब ये यूकैरियोटिक है तो बेटा इसका मतलब क्या हुआ? यूकैरियोटिक का मतलब है कि इनके पास जो केंद्रक है, इसका जो न्यूक्लियस है वो क्या है, एकदम स्पष्ट है, मतलब क्लियर है। अरे इसका मतलब तो इनके पास केंद्रक भी मौजूद है, तीसरा पॉइंट तो यही आ गया है। हाँ, इनके पास केंद्रक मौजूद है, यानी कि न्यूक्लियस, ठीक है, इनके पास न्यूक्लियर पाया जाता है। न्यूक्लियस क्या है, प्रेजेंट है, प्रेजेंट है तो यस मैम, ठीक है ना, ओके। तो जब इसका केंद्रक है मतलब न्यूक्लियस है, तो हम यहाँ पर इसकी जो झिल्ली है यानी कि जो मेम्ब्रेन है उसके बारे में भी बात करते हैं। हाँ, तो जब यहाँ पर एकदम क्लियर न्यूक्लियस है तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो मेम्ब्रेन है वो भी वहां मौजूद होगी और बिल्कुल क्लियर होगी, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि इसके चारों ओर क्या मौजूद है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन मौजूद है इसके अंदर, ओके, यानी कि केंद्रक झिल्ली, ठीक है।
ओके, अब जब केंद्रक झिल्ली यहाँ पे मिल रही है हमको, तो आपको क्या लगता है कि इसके अंदर कोशिकांग भी मौजूद होते होंगे? कोशिकांग मतलब सेल ऑर्गेनेल्स। हाँ, क्या इसके अंदर सेल ऑर्गेनेल्स मिलेंगे हमको? बताइए। बिल्कुल मिलेंगे। ठीक है, कोशिकांग मिलेंगे इसके अंदर हमको। हाँ, गलत लिख दिया है यहाँ पर, स्पेलिंग गलत हो जाती है। ठीक है, क्या मिलेंगे इसके अंदर हमको? कोशिकांग। कोशिकांग यानी कि कोशिका के अंग। कोशिकांग मतलब कोशिका के अंग, ठीक है, सेल के पार्ट्स। जैसे कि कौन कौन से हो सकते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया। हाँ, माइटोकॉन्ड्रिया, इसको बहुत से लोग माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता बच्चा, क्या होता है ये? माइटोकॉन्ड्रिया होता है। आर कहीं दिख रहा है आपको यहाँ पे? माइट्रो बोल रहे हो आप, नहीं ना, माइटोकॉन्ड्रिया। ओके, देखो अभी जैसा आप बोलोगे ना बिल्कुल वही लिखोगे। अगर आप लिखोगे माइटोकॉन्ड्रिया ना तो वो आर लग जाएगा ऑटोमेटिकली वहां पर लिखते हुए, क्योंकि हम फ्लो में लिखते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखो, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ओके, चलो दूसरा क्या है? गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी, ठीक है, और क्या हो सकते हैं? राइबोसोम्स भी हो सकते हैं, ठीक है, और ये सब क्या होते हैं? सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं। ठीक है, चलो अब जब हम यहाँ कोशिकांग के बारे में बात कर रहे हैं तो और क्या देख सकते हैं यहाँ पे? ये जो कोशिकांग होते हैं ये एक झिल्ली से, मतलब उस मेम्ब्रेन से ढके हुए होते हैं। ठीक है, बाहर, इनके बाहर एक मेम्ब्रेन मौजूद होती है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से लिखने की जरूरत तो नहीं है कि इसके बाहर एक मेम्ब्रेन मौजूद होती है। हाँ चलो अब क्या बात करते हैं हम इसके, चलो मेम्ब्रेन की बात हो गई है, लेकिन इसको चलने की भी तो जरूरत होती होगी ना, चलेगा कैसे ये जब इसके पास पैर ही नहीं होंगे तो? हाँ, तो पैर तो वैसे भी नहीं होंगे इसके पास, तो चलेगा कैसे ये? इसको गति के लिए यानी मूवमेंट के लिए किसकी जरूरत है? हम्म, गति के लिए इसको किसकी जरूरत है चलने के लिए? बताइए। कशाब। हम्म, कशाब, कशाब, कशाब माने फ्लैजिला। हाँ, और दूसरा क्या हो गया हमारा? पक्षमाभ। ठीक है, पक्षमाभ मतलब सीलिया। ठीक है, चलो जी, अब हमें इसके पैर भी मिल गए कि ये कैसे चलेगा। ठीक है, लेकिन बच्चा लोग ये बताओ, इसके पास बेचारे के पास घर ही नहीं है, ये बेघर है, तो ये ऐसी कौन सी जगह है जहां हमें ये आसानी से देखने को मिल सकते हैं फ्री फंड में एकदम?
हम्म कहाँ लिख के, चलो ऊपर लिख देते हैं, यहाँ पर, है ना, अलग पेन से लिख देते हैं ताकि आपको अच्छे से नजर आता रहे। ठीक है, कहाँ मिल जाएंगे देखने आपको? ये मिल जाएंगे आपको जल में। ये क्या होते हैं? जलीय जीव होते हैं। हाँ, जलीय जीव होते हैं और ये स्वच्छ और लवणीय जल में आसानी से आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर? ओके, चलो अब इनका आवास भी मिल गया है। ठीक है, हमें पता ही है कहाँ रहते हैं, लेकिन अब पॉइंट ये आता है कि ये जनन कैसे करते हैं, मतलब ये रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं। इनको भी तो भाई अपनी फैमिली आगे बढ़ानी है, नहीं बढ़ानी है, है ना? तो अपनी फैमिली कैसे आगे बढ़ाएंगे ये? तो चलो देखते हैं। ये अलैंगिक है ना, यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। किससे करते हैं? विखंडन से करते हैं। हम्म, लिख देते हैं यहाँ पर विखंडन। ठीक है, विखंडन से कर रहे हैं ये। आ, ओके, उसके बाद यहाँ पर युग्मक संलयन की प्रोसेस भी होती है। जब हम युग्मक संलयन की बात कर रहे हैं, इसका मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर? संलयन। हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे? इसका मतलब यहाँ पर हम लैंगिक जनन की बात कर रहे हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। ठीक है, लैंगिक जनन की बात कर रहे हैं हम, जहां पर हमको दो पेरेंट्स की जरूरत होती है। ठीक है, अलैंगिक में नहीं होती है, लेकिन लैंगिक में हमको दो पेरेंट्स की जरूरत होती है। चलो उसके बाद एक और चीज होती है यहाँ पर, कोशिका संलयन। हम्म, कोशिका संलयन भी देखा जाता है यहाँ पर, कोशिका संलयन। तो बच्चा कोशिका संलयन क्या होता है? हम्म, कोशिका संलयन का मतलब होता है कि जहां पर दो प्रोटिस्टा एक ऐसे मिलके ऐसे मिलके ऐसे जुड़ जाएंगे। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि इनका जो आनुवंशिक मटेरियल है ना, ये है ना आनुवंशिक पदार्थ है, ठीक है, वो क्या करता है, वो आपस में जुड़ जाता है। ये इस तरीके से जुड़ जाएगा और जुड़ के क्या करेगा, ये पूरा एक बन जाता है। ठीक है, एक्सचेंज कर लेगा अपना डीएनए वगैरह जो कुछ भी होगा। ठीक है, तो ये अपना आनुवंशिक पदार्थ जो है, जेनेटिक मटेरियल जो है, वो क्या करेगा, एक्सचेंज कर लेते हैं एक दूसरे से। ओके, तो बेसिकली ये इनके गुण हैं। हाँ, चलो इसको आगे थोड़ा सा समझते हैं कि ये सारे गुण मिलके क्या कहते हैं इस प्रोटिस्टा जगत के बारे में। ओके, चलो ठीक है। किंगडम प्रोटिस्टा का निर्माण किसने किया था? हमारे मिस्टर हेकल ने किया था। चलो यहाँ कलर चेंज कर देती हूँ, वरना व्हाइट व्हाइट पे दिखाई नहीं देगा आपको। कौन सा कलर उठाए यहाँ पे?
चलो ये ले लेते हैं, ठीक है। तो किंगडम प्रोटिस्टा का निर्माण हमारे मिस्टर हेकल ने किया था 1886 में, जो हमने अपने इंट्रोडक्शन में देखा था, ठीक है। फिर अब जो इसका अध्ययन होता है, मतलब जो इसकी पढ़ाई होती है जिसमें हम प्रोटिस्टा के बारे में सीखते हैं, तो बेसिकली इसको हम क्या कहते हैं, प्रोटिस्टोलॉजी कहते हैं हम, ठीक है। क्या बोलेंगे प्रोटिस्टा की पढ़ाई को? प्रोटिस्टोलॉजी, ओके। इस जगत में अनेक प्रकार के एक कोशिकीय जीवों यानी कि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं को सम्मिलित किया गया है, मतलब रखा गया है, जिसमें ज्यादातर जलीय यूकैरियोटिक जीव को शामिल किया गया है। अभी हमने क्या पढ़ा था, इनका आवास कहाँ होता है, जल में होता है, है ना, चाहे वो स्वच्छ पानी हो मतलब क्लीन वाटर हो या लवणीय जल हो, ठीक है। तो वहां पर ये आसानी से आपको देखने को मिल सकते हैं, आपको किसी दूसरी जगह जाने की जरूरत ही नहीं है। चलो, पादप एवं जंतु के बीच स्थित कड़ी जो होती है वो क्या होता है, युगलिना या येग्लिना, ठीक है। दोनों ही ये एक ही चीज है, बस इसको अलग-अलग तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। ये इन दोनों के बीच की कड़ी होती है, मिड में आता है, ठीक है, दोनों को जोड़ता है, पादप को भी और जंतु को भी, मतलब इसके अंदर पादप वाले यानी प्लांट वाले भी गुण हैं और एनिमल्स वाले भी गुण हैं, ओके। चलो, ये आमतौर पर जलीय होते हैं। युगलिना कहाँ पाया जाता है, ज्यादातर पानी में पाया जाता है, मिट्टी में या नमी वाले क्षेत्रों में भी मौजूद होते हैं। अब जहां नमी है इसका मतलब वहां पर कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में पानी मौजूद होगा, ठीक है। अब पानी मौजूद है तो मतलब ये आपको वहां देखने बहुत आसानी से मिल जाएंगे। ये देखिए, ये है हमारे मिस्टर युगलिना, ठीक है। चलिए, युगलिना जी को आपने देख लिया है, इनके बारे में थोड़ा और जाने आगे। हम्म, आहा, ये जो युगलिना है ना, देखो इसको आप जब माइक्रोस्कोप के अंदर देखा देखोगे ना तो बेसिकली ये हमको ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। मैंने पहले भी कहा है इनकी खूबसूरती के ऊपर बिल्कुल मत जाना आप, बहुत धोखेबाज होते हैं ये, ठीक है। लेकिन ये जब माइक्रोस्कोप के अंदर इनको हम देखेंगे तो ये ऐसे दिखाई देंगे, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पर इसको जो एक पार्ट की अगर हम इसकी बात करें तो इस तरीके से वो दिखाई देगा, ठीक है। इसको और हम क्या करेंगे, और अच्छे से देखेंगे तो हम्म ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो, अधिकांश प्रोटिस्ट प्रजातियां एक कोशिकीय जीव हैं, ठीक है, जो हमने ऑलरेडी अभी बात कर ली है। हालांकि केल्प जैसे कुछ बहुकोशिकीय प्रोटिस्ट भी मौजूद होते हैं। समुद्री घास, ठीक है, समुद्री घास एक एक तरह की प्रजाति है, ठीक है, जो समुद्र में पाई जाती है, ठीक है। ये प्रजातियां इतनी बड़ी हो जाती हैं कि उनकी ऊंचाई देखिए सौ फीट से भी ज्यादा हो जाती है, सौ फीट से भी कितनी बड़ी हो जाती है। सोच के देखिए कि ये जो समुद्री घास है ये कितना ऊंचा ऊंचा हो जाती है। हम्म किसी दूसरे यूकैरियोट की तरह इन प्रजातियों को भी कोशिकाओं में एक केंद्रक और झिल्ली से बंधे अंग होते हैं।
जैसे दूसरे यूकैरियोटिक होते हैं ना, हम्म, यूकैरियोट होते हैं, बिल्कुल उन्हीं की तरह ये जो प्रजाति है, ये जो स्पीशीज है, इसमें भी क्या है, इसकी कोशिकाओं में एक केंद्रक है और बंधे अंग हैं, मतलब कोशिकांग मौजूद होते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़े। अब ये प्रकृति में कैसे होते हैं, इनका नेचर क्या होता है खाने का, हाँ पोषण कैसे करते हैं ये, ये स्वपोषी भी हो सकते हैं और विषमपोषी भी। हम्म, स्वपोषी क्या होते हैं, ऑटोट्रॉपिक, जो अपना खाना खुद बनाते हैं। विषमपोषी क्या हो गए, जो हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, ठीक है, जो मतलब खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड रहते हैं, जैसे कि हम हैं, ठीक है, आप क्या हो, आप हेटेरोट्रॉपिक हो, ठीक है, आपको भूख लगी तो क्या करोगे, मम्मी खाना दे दो, मम्मी पानी दे दो, ठीक है। आप में से बहुत कम होंगे जो अपने आप उठ के खाना ले लेते होंगे, वरना हम क्या है, हेटेरोट्रॉपिक है, हम अपनी मम्मी के ऊपर डिपेंड है, टोटली डिपेंड है कि मम्मी आएगी खाना बनाएगी तो हम खाएंगे, ठीक है। वैसे ही हेटेरोट्रॉपिक होते हैं विषमपोषी कि भाई जा भाई साहब जब कोई बंदा खाना, जब कोई जो जीव खाना बना लेगा तो जाके उसका खाना हम खा लेंगे, ठीक है। लेकिन ये स्वपोषी बेचारे बहुत अच्छे होते हैं, क्या करते हैं, ये किसी का मुंह नहीं देखते, ये चुपचाप अपना खाना बनाते हैं और खुद ही खा लेते हैं। लेकिन ये जो विषमपोषी होते हैं ये इनका खाना छीन लेते हैं। ओके, हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इनमें क्या होता है, देखो क्लोरोफिल पाया जाता है, है ना, क्लोरोफिल पाया जाता है। ये क्लोरोफिल किस लिए यूज होता है, हाँ बताओ जल्दी, क्लोरोफिल किस लिए यूज करते हैं जो प्लांट्स होते हैं? हम्म, अरे बताया है, कितनी बार बताया है, फोटोसिंथेसिस के लिए। फोटोसिंथेसिस मतलब प्रकाश संश्लेषण के लिए, ठीक है। बिना क्लोरोफिल के क्या वो अपना खाना बना पाएंगे? मर जाएंगे बेचारे। चलो अब ये जो प्रकाश संश्लेषी जीव होते हैं, ठीक है, ये हमने देख लिया है क्योंकि इनमें क्लोरोफिल मौजूद है, राइट। चलिए अब क्राइसोफाइट्स, डीनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनॉइड्स, प्रोटोजोआ और अपवंक कवक सभी को प्रोटिस्टा में रखा गया है, जिनके बारे में अभी अभी हम थोड़ी देर में पढ़ने जाएंगे इनको एक एक करके। ओके, ठीक है। अब ये जो हमारा प्रोटिस्टा है, मैंने क्या बताया, इसमें अलैंगिक भी होता है और लैंगिक जनन दोनों तरीके के होते हैं, ठीक है। क्लियर? बिल्कुल कोई डाउट तो नहीं है? और वैसे भी जब डाउट है तो अपने को क्या करना है, Doubtnut करना है, क्योंकि यहीं पे आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आ हाँ, प्रोटिस्टा जगत का वर्गीकरण, यानी कि प्रोटिस्टा किंगडम का क्लासिफिकेशन, जिसके बारे में आगे बढ़ने से पहले हमें जानना जरूरी है कि इसमें कौन-कौन आते हैं, ठीक। चलो देखते हैं इसमें कौन-कौन आते हैं। हम्म, ठीक है, चलो एक लाइन ऐसे बना लेते हैं, टेढ़ी बन गई, फिर से बनाते हैं।
हम्म, अरे पेन सेलेक्ट नहीं किया, पेन अभी सेलेक्ट हो गया है। चलो ऐसे लाइन बनाई, ठीक। सबसे पहले कौन सा आया? हम्म बताओ सबसे पहले कौन सा आएगा? दो, तीन, चार और पांच, ठीक है। सबसे पहला है क्या है? क्राइसोफाइट, ठीक है, क्राइसोफाइट सबसे पहला। ओके, क्राइसोफाइट के बाद क्या आता है? डायनो, डायनो फ्लैजिलेट, ठीक है, डायनो फ्लैजिलेट। अगर देखो नाम याद नहीं होते हैं ना तो आधे आधे नाम करके याद कर लो, डायनो फ्लैजिलेट, ठीक है। ओके, फिर तीसरे नंबर पे क्या है? यूग्लीनॉइड। ओके, यूग्लीनॉइड, ठीक है। उसके बाद क्या आता है? अभी मैंने पहले ही बताया था अपवंक कवक, इससे पिछली स्लाइड में अगर आपको याद हो तो। ये सारी वही चीजें लिख रही हूं मैं, ठीक है। लास्ट में क्या है? प्रोटोजोआ, ठीक। यहां तक क्लियर सबको? हम्म, क्राइसोफाइट, डाइनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनॉइड, अपवंक कवक और लास्टली प्रोटोजोआ। तो ये जो क्राइसोफाइट है इसको हम किससे लिखते हैं? सी से लिखते हैं, ठीक है। Dinoflagellate D, euglenoid E. Euglenoid कैसे लिखते हैं? ई से स्पेलिंग होती है ना इसकी, E U G L E N O I D, euglenoid. तो हमने क्या किया? ई लिखा, ठीक है। फिर अपवंक कवक क्या होते हैं? स्लाइम मोल्ड होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं ये? स्लाइम मोल्ड, ठीक है, स्लाइम मोल्ड होते हैं। तो इसका मतलब एस, अरे तो फाइव बन गया। चलो ये क्या हो गए अपने? एस हो गए, ठीक है। और लास्टली प्रोटोजोआ क्या होता है? पी।
तो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पर? C D E S P hmm C D E S P अब इसको आप कुछ भी फुल फॉर्म बना लो इसकी, इसको याद करने के लिए। जैसे सी से सी डी हम सी डी जो होता है ना सर्कुलर डिस्क जो हम गाने सुनने के लिए पहले यूज़ करते थे, वो करके कर सकते हो। एस पी से क्या होता है? सुपरिटेंडेंट ऑफ़ पुलिस होता है ई से कुछ भी मतलब कुछ भी ऐसे करके एक आप बना सकते हो रिदम में कि हाँ ये जो C D E S P है वो ये है, ठीक है? ताकि आपको याद रहेगा कि पहला कौन सा है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा कौन सा है। करेक्ट बिल्कुल? चलो, ठीक है? अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है बच्चा लोग कि ये जो ये जो क्राइसोफाइट और डायनोफ्लैजिलेट है, ये दोनों क्या है, पहले और दूसरे नंबर के हैं, ठीक है? आ, ये क्या है दोनों? पहले और दूसरे नंबर के हैं, फ़र्स्ट और सेकंड। और ये दोनों क्या है? ये दोनों प्रकाश संश्लेषी हैं, यानी कि फोटोसिंथेसिस वाले हैं ये, ठीक है? ये क्या है? प्रकाश संश्लेषी, ठीक? और जिसका मतलब है कि ये क्या है? स्वपोषी हैं, करेक्ट? और जो लास्ट के दोनों है ना, प्रोटोजोआ और अपवंक कवक, ये दोनों क्या है? ये हेट्रोट्रॉपिक है, यानी कि विषमपोषी हैं, ठीक है? विषमपोषी हैं ये, ठीक। अभी बीच में क्या बचा हमारे पास? यूग्लिनॉइड बचा हमारे पास, ठीक है? तो ये जो यूग्लिनॉइड है यहाँ पे, ये क्या होता है? ये है मिक्सोट्रॉपिक। ये क्या है? मिक्सोट्रॉपिक, जिसका मतलब क्या है कि भाई ये स्वपोषी भी हो सकते हैं और ये विषमपोषी भी हो सकते हैं। स्वपोषी कब होंगे? जब इनको क्या मिलेगा? सूरज की रोशनी मिलेगी इनको, है? उसके प्रेजेंट में क्या करेंगे? ये अपना खाना बना लेंगे। जब ये सूरज की रोशनी लेके खाना बनाएँगे, इसका मतलब क्या हुआ? हाँ, ये कौन हुए? प्रकाश संश्लेषक, ठीक है, प्लांट्स हुए, यानी कि जो फोटोसिंथेटिक प्लांट्स होते हैं वो हुए, ठीक। और जब ये फोटोसिंथेटिक प्लांट होंगे, इसका मतलब ये ऑटोट्रॉप्स होंगे, यानी स्वपोषी होंगे, अपना खाना खुद बना रहे हैं। लेकिन जब इनको सूरज की रोशनी यानी कि सनलाइट नहीं मिलेगी, हम्म, तो क्या करेंगे? ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं कर पाएँगे, जिसका मतलब ये क्या करेंगे? अपने खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड हो जाएँगे और उस टाइम ये क्या बन जाएँगे? विषमपोषी, यानी कि हेट्रोट्रॉपिक बन जाएँगे। करेक्ट? बिल्कुल बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रखना है यहाँ पे। शुरू के दो जो हैं वो क्या है? वो फोटोसिंथेटिक होते हैं, सन की प्रेजेंट में वो क्या करते हैं? प्रेजेंस में अपना खाना बनाते हैं और स्वपोषी यानी कि ऑटोट्रॉपिक कहलाते हैं, ठीक है। लास्ट के दो जो होते हैं वो हेटेरोट्रॉपिक होते हैं पूरे तरीके से, वो डिपेंड करते हैं दूसरों पे, ठीक है? वो अपना खाना खुद नहीं बनाएँगे बिल्कुल भी। हम्म? लेकिन ये जो यूग्लिनॉइड होता है ये बहुत तेज है। इसने कहा भाई मैं तो इनके बीच में हूँ, क्यों ना मैं इन दोनों से ही फायदा उठाता हूँ, इन दोनों के कैरेक्टर्स लेके, ठीक है? तो इसने क्या किया, इन दोनों के और इन दोनों के कैरेक्टर्स को अपना लिया। इसने कहा कि भाई मैं तो मौका परस्त हूँ, अगर मुझे सूरज की रोशनी मिल गई तो बना लूँगा मैं अपना खाना, और नहीं मिली तो मैं दूसरों का खा लूँगा, ठीक है? तो ये यूग्लिनॉइड क्या है, ये ये बेसिकली इसमें दोनों के गुण हैं, हम्म, इसीलिए इसको मिक्सो बोला है, मिक्सोट्रॉपिक बोला है, ठीक है? ये मिक्स है। चलो यहाँ तक क्लियर, आगे बढ़ते हैं। हाँ, बात करते हैं क्राइसोफाइट की, जो सबसे पहला था हमारा, ठीक है? तो क्राइसोफाइट के बारे में हमने अभी क्या बात करी, हम्म, ये जो क्राइसोफाइट होता है ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है? पहला क्या हो गया, डायटम, ठीक? पहला क्या हुआ, डायटम हो गया। दूसरा क्या हुआ हमारा, गोल्डन, गोल्डन एल्गी, ठीक है? अब ये जो डायटम होता है इसको तो हम क्या बोलते हैं, डायटम ही बोलेंगे, हम्म, डायटम, ठीक। लेकिन ये जो गोल्डन एल्गी होती है इसको क्या बोलते हैं हम, सुनहरे, सुनहरे है शैवाल, ठीक? क्या बोलेंगे, सुनहरे शैवाल बोलेंगे, ठीक है। अब अगर हम इन दोनों के आवास की बात करते हैं, इन दोनों के आवास की बात करते हैं कि मतलब उनका हैबिटेट क्या है इनका, हाँ, तो इनका हैबिटेट क्या है बताइए जल्दी से, बातें नहीं करनी है, पढ़ाई पे ध्यान देना है, वरना आप बोलोगे कि मैम कुछ समझ में नहीं आया, ठीक है, ऊपर से उड़ गया है सब कुछ, तो पढ़ाई पे ध्यान दो। हम्म, चलो, तो इनका आवास क्या हो गया, हम्म, ये दोनों के दोनों जो होते हैं ना स्वच्छ जल में पाए जाते हैं, स्वच्छ, हम्म, यानी कि क्लीन वाटर में, एकदम बहुत साफ सफाई वाले लोग हैं ये, इनको गंदगी बिल्कुल भी डाइजेस्ट नहीं होती है, इसीलिए स्वच्छ जल में पाए जाते हैं। ओके, चलो, ये स्वच्छ जल में पाए जाते हैं। उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, सूक्ष्म जीव हैं। हम्म, पहले तो ये हो गई, दूसरा क्या हुआ, सूक्ष्म जीव है ये, ठीक है, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं ये, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, जो कि सिर्फ माइक्रोस्कोप के यूज से ही दिखते हैं, हमारी नेकेड आई से इनको हम नहीं देख सकते हैं। ओके, चलो ठीक है। फिर इसके बाद क्या आता है कि भाई हम कह सकते हैं कि ये क्या है, पादप पादप प्लवक, ठीक है, पादप प्लवक मतलब कि ये अपने आप कहीं नहीं जाते हैं। ये क्या करते हैं, जहाँ पानी जाता है ना ये उनके साथ साथ चल देते हैं। इनका कोई अपना क्या डायरेक्शन नहीं होता है। ये पानी अगर उधर जाएगा तो ये इसके साथ उधर बह जाएंगे, पानी उधर जाएगा तो उधर, यानी कि थाली का बैंगन है। <laughs> ठीक है, कि जहां लुढ़का दिया वहीं लुढ़क गए। ठीक है, तो इनको हम क्या बोलते हैं? फाइटो प्लैंकटन। ठीक है, फाइटोप्लैंक्टन। ओके, यहां तक क्लियर। चलो अगर हम बात गोल्डन एल्गी की करते हैं तो ये जो गोल्डन एल्गी है, ठीक है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं होता है। ये बेसिकली क्या होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं ये, ठीक है, संश्लेषी, ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं, ठीक। और इनमें क्या होता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है इसमें, ठीक है। कौन सा, यहां पर इसकी वजह से येलो, इसमें क्या होता है, इसके जो कैरेटिनॉइड होता है ना, हाँ, उस कैरेटिनॉइड की वजह से क्या कलर आता है, yellow, yellow brown, yellow brown colour आता है, ठीक है, कैरेटिनॉइड की वजह से आता है। ओके, चलो अगर हम बात अपने डायटम की करते हैं, ठीक, इस डायटम की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये डायटम क्या होता है, दो परतों से मिलके बना हुआ होता है। हम्म, दो परतों से मिलके, ऐसे करके एक ये हो गई, एक ये हो गई, ठीक है, आ, ये दो परत हो जाती है। फिर क्या होता है कि ये जो परत होती है इसके अंदर क्या होती है, कोशिका भित्ति, यानी कि सेल वॉल, कोशिका भित्ति, यानी कि इसमें सेल वॉल है, ठीक है। और ये जो सेल वॉल होती है किससे बनी हुई होती है, हम्म, ये सेल वॉल किससे बनी हुई होती है, चलो डार्क कलर से लिख देते हैं। इस सेल वॉल में सीलिया भरा हुआ होता है, ठीक है, सीलिया भरा हुआ होता है इसकी सेल वॉल में। सीलिया क्या काम करता है, इसको सुरक्षा प्रदान करता है। अब इसकी इसी सुरक्षा की वजह से क्या होता है कि ये जो डायटम है ये मरता नहीं है। ये क्या होता है, मरता नहीं है, ठीक है। देखो इसको कि, कितनी सुरक्षा मिल रही है, सिक्योरिटी मिल रही है जेड प्लस से भी ज्यादा, ठीक है, जेड प्लस सिक्योरिटी से भी ज्यादा मिल रही है कि भाई ये मरता ही नहीं है, ठीक है। ये क्या करेगा, अगर देखो समुद्र है ना, हम्म, आ, अगर हम बात करते हैं कि भाई ये समुद्र है, समुद्र के नीचे ये ऐसे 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 इकट्ठा होता चला जाएगा, ऐसे ऐसे ऐसे, कई करोड़ों लाखों करोड़ों अरबों साल बाद क्या होगा, तब हमको पता चलेगा अच्छा यहाँ पे ये डायएटम ने क्या कर लिया, डायएटमी मृदा बना ली है यहाँ पर, तब पता चलेगा। और खूब सारी जमा हो जाएगी तो ये क्या कहलाएगी, डाय, फिर गलत लिख दिया, डायएटमी मृदा, ठीक है, डायएटमी मृदा, ठीक है। ये समुद्र के नीचे क्या हो जाएगी, जमा हो जाएगी, ठीक। ये एक के ऊपर ये क्या करेंगे, जनन करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, और जो खूब सारे साल बीत जाएंगे ना, तब पता चलेगा अपने को, अरे भाई साहब यहाँ तो ये डायएटमी मृदा पहले से ही मौजूद है, कितने साल पुरानी होगी ये। फिर हमारे साइंटिस्ट इसको देख के पता लगाते हैं। हम्म, ओके। फिर दूसरी क्या चीज कर सकते हैं हम इसमें, और क्या रह गया है, हम्म, I think इसमें तो और कुछ नहीं है, बस क्राइसोफाइटा में इतना ही था, ठीक। चलो इसको आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि बेसिकली हमसे क्या कहना चाह रहा है ये। देखो ये ऐसे दिखाई देता है, ठीक है ना, मैंने बताया था ना दो परत होती है, एक ये वाली रही, एक ये वाली रही, और इसके अंदर व्हाइट व्हाइट क्या है, ये सीलिया, ठीक है, ओके। चलो अब देखो ये हमसे क्या कहना चाह रहा है, ये अत्यंत सूक्ष्म होते हैं, यानी कि ये क्या कहलाते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं ये, राइट। अब इसके अंदर डायटम और सुनहरे शैवाल आते हैं, जो ऑलरेडी दोनों मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। इसके अंतर्गत आने वाले डायटम में कोशिका भित्ति साबुन की तरह दो आच्छादित कवच बनाती है। जैसे साबुन होते हैं ना, हाँ, उसमें क्या होता है, आच्छादित कवच, कवच मौजूद होता है। मतलब साबुनदानी होती है ना, तो साबुनदानी क्या होती है, एक नीचे वाली होती है, फिर उसको ढकने के लिए ऊपर से एक डिब्बा भी होता है, है ना। तो बिल्कुल ही एज it is ऐसे ही दिखती है कि ये साबुनदानी की तरह, कि भैया नीचे वाला पोर्शन ये है जिसमें साबुन रखा है, और इसके ऊपर एक ऐसे करके ऐसे करके डिब्बा होता है जिसको हम इसके ऊपर रख देते हैं, ठीक है, ओके। तो इन भित्तियों में सिलिका होती है, ठीक है। क्या हुआ, सिलिका, जिसके कारण से ये प्रतिकूल परिस्थितियों में भी नष्ट नहीं होते हैं, ठीक है ना। इनको Z plus से भी ज्यादा सिक्योरिटी मिलती है सिलिका से। चलो, इसी कारण ये डायटम मृत होने के बाद भी अपनी कोशिका भित्ति के अवशेषों की अत्यधिक संख्या को अपने पाए जाने वाले स्थान पर छोड़ जाते हैं। मरने के बाद भी सोचो ये अमर है, जिंदा है, ठीक है। ऐसे मरने का क्या फायदा। चलो आगे बढ़े।
चलो, लाखों करोड़ों वर्षों में मैंने क्या बताया था, करोड़ों साल निकल जाते हैं। जमा हुए इन अवशेषों को डायएटमी मृदा कहते हैं, यही बताया था अभी मैंने, है ना? हम्म ठीक है। ये क्या होता है, मृदा कण के जैसे होते हैं, जैसे सॉइल पार्टिकल होते हैं ना, मृदा कण क्या हुआ, सॉइल पार्टिकल, बिल्कुल वैसे ही दिखते हैं ये, ठीक है। इसका उपयोग किस लिए करते हैं, इसका यूज क्या क्या होता है, देखो पॉलिश करने के लिए, तेलों में और सिरप के लिए होते हैं, ठीक है। इसके निस्पंदन यानी कि फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन, ठीक है। ये क्या होता है, समुद्री उत्पाद है, मतलब समुद्र से मिला है तो समुद्री उत्पाद ही तो कहलाएगा ना, सी प्रोडक्ट है ना। ये हमारे आर्थिक महत्व के लिए होते हैं। ये देखो कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना ये, इतने छोटे छोटे से होते हैं डायएटम, ठीक है। चलो आगे बढ़े। हम्म चलिए डायनोफ्लैजिलेट की बात करते हैं अभी हम, ठीक। चलो अगर हम डायनोफ्लैजिलेट की बात करते हैं तो बेटा सबसे पहले हम क्या देखते हैं, चलो इसका आवाज देखते हैं कि भाई ये कहाँ रहता है। अगर हम किसी के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले पूछते हैं ना कि यार इसका नाम क्या है, फिर नाम अच्छा ये रहता कहाँ है, है? तो भाई यहाँ भी हम क्या करेंगे, सबसे हमें नाम तो पता ही है, ये हमारे लिए अननोन नहीं है। फिर हम देखते हैं कि चलो ये रहता कहाँ पर है, कौन सी जगह में रहता है। तो ये हमको कहाँ मिलता है, ये समुद्री आवास में मिलता है, ठीक है, समुद्री आवास में, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषी होते हैं, ठीक। ये क्या हुए, दूसरा हम क्या बोलेंगे, ये कैसे है, प्रकाश संश्लेषी, ठीक है। अब ये प्रकाश संश्लेषी है, इसका मतलब क्या है कि भाई खाना खुद बना रहे हैं, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि खाना खुद बना रहे हैं, करेक्ट। और प्रकाश संश्लेषी है, इसका मतलब इसमें क्लोरोफिल भी मौजूद होगा, ठीक। कौन कौन से कलर हो सकते हैं, तो इसमें अपने पास कौन से कलर आते हैं, वर्णक कौन से मौजूद हैं इसमें जी हमारे पास कौन सा है, हरा कलर भी है, पीला भी है, नीला भी है, हाँ, और कौन सा है, और लाल भी है, लाल, ठीक। तो ये हमारे पास वर्णक मौजूद होते हैं। चलो इसके बाद इसकी ना सेल वॉल की बात करते हैं, यानी कि कोशिका भित्ति की बात करते हैं। कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल, हाँ। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जो इसकी कोशिका भित्ति है यानी सेल वॉल है वो किससे बनी हुई है, सेल्यूलोज से बनी हुई है।
ठीक है, सेल्यूलोज से बनी हुई। इसका मतलब क्या हो रहा है, देखो ये क्या है, प्लांट का गुण दिखा रहा है, प्लांट का कैरेक्टर दिखा रहा है ना यहाँ पे। ये सेल्यूलोज प्लांट कैरेक्टर यहाँ पे शो कर रहा है, प्लांट कैरेक्टर को यहाँ पे शो कर रहा है, है ना। क्या बोला था कि ये जो होते हैं क्या करते हैं, ये प्लांट और एनिमल्स दोनों के कैरेक्टर्स को शो करते हैं ये, ठीक है, बहुत चालू है। ओके, इसके बाद अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं, एग्जाम्पल इसका, तो इसका एक बहुत ही खूबसूरत सा एग्जाम्पल है, उसको उसके नाम के हिसाब से उसी कलर से लिखेंगे हम। गोनिया, याद आया गोनिया से क्या है? गोनिया लेक्स। हम्म, गोनिया लेक्स, ठीक। अब ये जो गोनिया लेक्स होता है ये क्या होता है? आ, व्हाइट कलर उठाते हैं। ये जो गोनिया लेक्स होता है ये क्या करता है, लैंगिक जनन करके, लैंगिक जनन करके क्या करता है, अपनी संख्या को बढ़ाता है। संख्या क्या करता है, बढ़ाता है, ठीक है, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है ये यहाँ पर, और क्या करता है, अपनी फैमिली को आगे बढ़ाता रहता है, ठीक है। हम्म, अब ये जो गोनिया लेक्स है इसको एक और नाम से जाना जाता है जो मैं अलग कलर से लिखती हूँ, ठीक है, इसको कहते हैं लाल आतंक, लाल आतंक। अरे एक वो मूवी नहीं है जिसमें जो है वो कहता है कि बाबू भाई का नाम क्या है, आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई, ठीक है। तो यहाँ पे लाल आतंक का दूसरा नाम क्या है, गोनिया लेक्स, जिसमें रितेश देशमुख है उस पिक्चर में, नाम मुझे याद नहीं आ रहा, हाँ, जिसमें उसको दस करोड़ रुपए चाहिए होते हैं, क्या था याद नहीं आ रहा ना, ठीक है। तो वो आतंक से ना मुझे बाबू भाई वहां पर याद आ गया, जो रितेश देशमुख से पूछते हैं ना, हम्म, कि जो है आतंक का दूसरा नाम क्या है, वो कहता है बाबू भाई। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया। तो ये भी वही आतंक है, लाल आतंक, ठीक। चलो आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं और देखते हैं डाइनोफ्लैजिलेट देखो कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है, ये ऐसे दिखता है, ऐसे इसकी इसे ना पूछ पूछ सी निकली हुई होती है यहाँ बीच में से, ठीक। चलो देखें कि ये हमसे क्या कहना चाह रहा है। ओके, तो ये मुख्य रूप से समुद्री जीव होते हैं, ये मैं ऑलरेडी आपको देखो बता चुकी हूँ अभी, ठीक है।
इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, ये भी मैंने बताया देखो अभी आपको, ठीक है। ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं, ये भी बताया मैंने आपको। जब ये प्रकाश संश्लेषण कर रहे हैं तो ये क्या कहलाएँगे? फोटोसिंथेटिक, ये कहलाएँगे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स कहलाएँगे, मतलब जो प्रकाश संश्लेषित जीव होते हैं वो कहलाएँगे। इनमें कई तरह के वर्णक पाए जाते हैं। अब जब भाई फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होगी तो वर्णक भी मौजूद होंगे ना वहाँ पे, हम्म, कौन से? तो जिस कलर का वर्णक होगा ना उसके आधार पे उसका नाम दिया जाता है कि भाई इसमें ये पीले, हरे, नीले, भूरे और लाल दिखाई देते हैं। जिस कलर का वर्णक उसमें मौजूद होगा ये उस कलर के कहलाएँगे, ठीक है। इनकी कोशिका भित्ति जो होती है बाहरी सतह पर सेल्यूलोज की कड़ी पट्टिकाएँ होती है। मैंने बताया था ना, ये प्लांट के कैरेक्टर शो कर रहे हैं, बहुत तेज हैं ये, हम्म, ये दोनों के कैरेक्टर शो करते हैं, प्लांट के भी और एनिमल के भी, ठीक है। सेल्यूलोज देखो मौजूद है। ज्यादातर डाइनोफ्लैजिलेट क्या होते हैं? दो कशाब होते हैं इसमें मौजूद, ठीक है, दो कशाब, ठीक। चलो आगे बढ़े। हम्म, चलो ये देखो डाइनोफ्लैजिलेट, ये कुछ इस तरीके से दिखता है, हम्म, लाल आतंक ये रहा, ठीक है। चलो देखो, जिसमें एक कशाब लंबवत होता है, मतलब लंबा होता है, दूसरा अनुप्रस्थ रूप से होता है, ठीक है। कोशिका भित्ति की पट्टिकाओं के बीच में खांच में होता है, ठीक है। अक्सर लाल डाइनोफ्लैजिलेट द्वारा बड़ी संख्या में विस्फोट होता रहता है। इनमें क्या होता है? विस्फोट होता रहता है, ठीक है। और ये क्या करते हैं, जब विस्फोट होता है तो लाल तरंग छोड़ते रहते हैं, इसीलिए ये लाल कलर आ रहा है, ठीक है। इनके लाल तरंगों के कारण समुद्र का पानी लाल दिखने लगता है, दिख रहा है लाल, हम्म। इसी कारण समुद्री मछली तथा अन्य समुद्री जीव मर जाते हैं, मर जाते हैं, ठीक है। उदाहरण भी बता दिया था मैंने, गोनियालेक्स, लाल आतंक, ठीक है। चलो आगे बढ़े। हम्म, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है ना? वेरी गुड। और डाउट है तो अपने को क्या करना है? Doubtnut करना है। यही तो मिलेंगे हम आपको, और कहाँ मिलेंगे? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। चलिए फिर आता है हमारे पास यूग्लिनॉइड। ये बहुत खूबसूरत सा जीव है, ठीक है। देखो कितना खूबसूरत है, है ना। लेकिन मैंने पहले कहा है ये जितने खूबसूरत है ना उतने ही डेंजर है, इनकी खूबसूरती के ऊपर बिल्कुल मत जाना, ठीक है। चलो आ, चलो, इनमें अधिकतर जीव स्वच्छ ताजे पानी में रहते हैं। मैंने क्या बोला, ये बहुत सफाई वाले लोग हैं भाई, इनको गंदगी बिल्कुल डाइजेस्ट नहीं होती, इन्हें साफ सफाई चाहिए। जहां साफ सफाई होगी वहां ये यूग्लिनॉइड मिल जाएंगे आपको आसानी से, ठीक है। शांत जल में, ठीक है, साइलेंट चाहिए इनको, बिल्कुल साइलेंस चाहिए, कोई शोर शराबा नहीं चाहिए, बहुत शांति प्रिय लोग हैं ये, ठीक है। अब जो इनकी कोशिका भित्ति होती है यानी कि सेल वॉल होती है, वहां पे सेल वॉल के स्थान पर एक पतली परत होती है, ठीक है। यहाँ सेल वॉल नहीं होती है, उसकी जगह क्या होती है, एक प्रोटीन युक्त पदार्थ पाया जाता है यहाँ पर, ठीक है, ठीक है। सेल वॉल की जगह प्रोटीन युक्त पदार्थ यहाँ पर पाया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, पेलिकिल, जिसे हमने क्या बोला, पेलिकिल बोला, ठीक है। जो इस संरचना को क्या बनाता है, मुलायम और लचीला बना देता है। ओके, हम्म, अब देखो इसमें भी दो कशाप पाए जाते हैं, ठीक। इसमें क्या हो रहा है, दो कशाप पाए जा रहे हैं, ठीक है। तो हम्म, इसमें जो दो कशाप पाए जा रहे हैं, एक छोटा और एक लंबा। देखो यहाँ दिख रहे हैं, एक छोटा ये वाला रहा, ये लंबा है ना, तो ये छोटा ये लंबा। जल्दी बताओ इन दोनों का यूज क्या है, छोटे वाले का और बड़े वाले का क्या यूज है, किसको मालूम है बताओ। जो छोटा वाला होता है कशाब और बड़ा वाला कशाब, दोनों किस किस यूज में आते हैं? हम्म, चलो मैं बता देती हूँ। ये जो होता है, आ, सबसे पहले छोटा वाला बताते हैं। हाँ, ये जो छोटा कशाब होता है ये क्या करता है, ये दूसरे जीवों से रक्षा करने के काम में आता है, ठीक है, दूसरे जीवों से रक्षा करता है ये, ठीक है। अब ये जो बड़ा वाला है, बड़ा वाला, ठीक है, ये बड़ा वाला क्या काम करता है, हम्म, भोजन पकड़ने का काम करता है ये, भोजन पकड़ने का काम, ठीक है, करेक्ट। तो देखो छोटे वाले का काम है कि भैया दूसरे जीवों से ये हमारी मतलब इनकी <laughs> सुरक्षा करे, और जो बड़ा वाला है उसका काम क्या है कि भाई वो खाना पकड़ेगा। अब खाना दूर हुआ तो पटक से अपनी पूंछ को आगे बढ़ाएगा और पकड़ लेगा, ठीक है। और ये छोटा रहेगा तो छोटा वाला क्या, जब आसपास कोई दूसरा जो है जीव आएगा तो उसे पता नहीं चलेगा कि एक छोटा सा यहाँ पर और भी है, ये उससे भगा देगा उसको। हम्म, ठीक है, अब आगे बढ़े।
ये क्या होते हैं? देखो, स्वपोषी और परपोषी दोनों तरह का व्यवहार करते हैं, ठीक है ना? बहुत ही क्या है, अच्छे व्यवहारिक लोग हैं ये। हम्म ये दोनों तरह का व्यवहार करते हैं। सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में ये प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी बन जाते हैं, ठीक है? स्वपोषी होने के लिए, ऑटोट्रॉपिक होने के लिए कौन सी खास बात चाहिए? भाई सनलाइट की जरूरत है, ठीक है? सनलाइट होगी, आप उसका यूज करोगे तभी तो प्रकाश संश्लेषी जीव कहलाओगे। हम्म ठीक है। और देखो, सूर्य के प्रकाश की अनुपस्थिति में ये अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर रहकर परपोषी जैसा व्यवहार करते हैं। बहुत तेज होते हैं, मैंने बताया था ना यूग्लिनॉइड्स। हम्म देखो कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये, लग रहे हैं ना? सच्ची बताना, देखो कितने खूबसूरत हैं। हम्म और लास्ट वाला क्या है इसका एग्जाम्पल? युगलीना। ये हमारा युगलीना है, ठीक है? करेक्ट, क्लियर यहां तक? बिल्कुल इस युगलीना की तरह क्लियर। चलो आगे बढ़े। अप अवपंक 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 कवक यानी कि स्लाइम मोल्ड। हम्म स्लाइम मोल्ड, ठीक है। चलो ये क्या होते हैं? ये मृत पोषी प्रोटिस्टा होते हैं, ठीक है। मतलब कि मृत जीवों और सड़े गले पौधों, पत्तियों और जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। ये कहते हैं भाई ताजा खाना अपनी किस्मत में नहीं है, जो मिल रहा है खा लो। बहुत बेचारे एडजस्टिंग नेचर के हैं, एडजस्ट कर लिया इन्होंने नेचर में अपने हिसाब को कि भैया कोई बात नहीं, जो वेस्ट मटेरियल है हम उसी से अपना काम चला लेंगे। देखो ये क्या करते हैं, अपने अनुकूल परिस्थितियों में रहने पर एक समूह बना लेते हैं। अगर कंडीशंस इनके जैसी होती हैं तो क्या करते हैं, ये एक ग्रुप बना लेंगे, ठीक है, जिन्हें समूह प्लाज्मोडियम कहते हैं। ओके, फिर प्रतिकूल परिस्थितियों में ये बिखर जाते हैं, फिर बिखर भी जाते हैं। अनुकूल अनुकूल में क्या करते हैं, देखो समूह बना लेते हैं, जब इनके अकॉर्डिंग नहीं होती है कंडीशन, गलत हो गया, ठीक है, जहां इनके अकॉर्डिंग कंडीशन नहीं है वहां क्या कर लिया, समूह बना लिया। और जहां कंडीशन इनकी तरफ है कि भैया ये तो हमारे फेवर में काम हो रहा है, वहां क्या करते हैं, ये बिखर जाते हैं, ठीक है। चलो अपने अपने रास्ते चल दो अब, ठीक है। बिखर कर सिरों पर बीजाणु युक्त फलनकाय बनाते हैं, ठीक। चलो इन बीजाणुओं का परिक्षेपण वायु द्वारा होता है, ठीक है। हम्म फिर क्या आता है देखो, आहा लास्ट है ये हमारा प्रोटोजोआ।
तो सभी प्रकार के प्रोटोजोआ क्या होते हैं? परपोषी होते हैं, यानी कि हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, राइट? ये परजीवी के रूप में रहते हैं। पर मतलब दूसरा, जीवी मतलब जीव। हम्म? इनका संबंध प्राणियों से काफ़ी पुराना है। ये हमारे सगे संबंधी हैं, बहुत पुराने। ठीक है ना? चलो, प्रोटोजोआ का वर्गीकरण देख लेते हैं। अभी जो प्रोटोजोआ होते हैं, ये चार भागों में विभाजित हैं। क्लियर हो रहा है सबको? नहीं हो रहा? हम्म? आ रहा है समझ में? कितना समझ में आ रहा है? टाइम वेस्ट नहीं करना है, पढ़ाई पे ध्यान दो। हम्म? ठीक है, सबसे पहला आएगा अमीबा प्रोटोजोआ। ठीक है, ये जीवधारी स्वच्छ जल में, समुद्री जल में तथा नम मृदा में पाए जाते हैं। ठीक है, इनको साफ़ सफ़ाई का बहुत शौक है। समुद्री जल में पाए जाने वाले अमीबा की सतह पर सिलिका के कवच होते हैं। ठीक है, सिलिका का कवच क्या करता है? बताया था ना, सुरक्षा प्रदान करता है। और ये अपना भोजन कूटपादों की सहायता से करते हैं, जैसे एंट अमीबी परजीवी। ठीक, दूसरा क्या आता है? कशाभी प्रोटोजोआ आता है दूसरा हमारे पास। इस समूह के सभी सदस्य परजीवी होते हैं। हम्म, इनके शरीर पर एक कशाब पाया जाता है, सिर्फ़ एक कशाब होता है इनके शरीर पर। परजीवी कशाब प्रोटोजोआ बीमारी का कारण होता है, जैसे कि ट्रिपैनोसोमा। ओके, आगे बढ़े, फिर आते हैं पक्ष पक्षाम पक्षाभी प्रोटोजोआ। ठीक है, पक्षाभी प्रोटोजोआ। तो ये जलीय जीव होते हैं, मतलब कि जल में पाए जाते हैं। सक्रिय गति करने वाले जीवधारी भी होते हैं। सक्रिय मतलब बहुत एक्टिव होते हैं, ये एक्टिवली मूव करते हैं। ठीक है, एक ग्रसिका गुहा होती है जो कोशिका के सतह पर बाहर की तरफ़ खुलती है। ठीक है, ये हज़ारों की, इनके शरीर में हज़ारों की संख्या में पक्षमाप पाए जाते हैं, हज़ारों की संख्या में। हम्म, इन पक्षाभों की गति के कारण ही जल में से पूरा भोजन ग्लेट की तरफ़ भेज दिया जाता है, जैसे कि पैरामीशियम। क्या कहलाएगा ये? पैरामीशियम कहलाता है। ठीक है, ओके। फिर लास्ट में आता है स्पोरोजोआ। ठीक, स्पोरोजोआ क्या करता है देखो, इसमें अलग अलग प्रकार के जीवधारी आते हैं जिनके जीवन चक्र में संक्रमण करने की योग्य बीजाणु जैसी अवस्था पाई जाती है। ओके, इनमें से सबसे खतरनाक प्लाज्मोडियम प्रजाति है। सबसे डेंजरस जो स्पेशीज है वो कौन सी है? प्लाज्मोडियम। ठीक है, जिसकी वजह से मलेरिया होता है, ये मलेरिया परजीवी है। ठीक, जिसके कारण मनुष्य में रोग फैलता है मलेरिया का, जैसे कि प्लाज्मोडियम मलेरिया परजीवी। करेक्ट।
यहाँ तक सबको क्लियर? और ये हमारा टॉपिक भी यहाँ पर क्लियर, लेकिन दिमाग से क्लियर नहीं करना है टॉपिक, ठीक है ना? मतलब हमारा टॉपिक यहाँ खत्म हो गया है। ओके, तो बच्चा पार्टी कितना समझ में आया आप सब लोगों को? आया नहीं आया? या मेरी मेहनत पे पानी फेर दिया? अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हम्म, और अगर लगता है यूजफुल है तो दोस्तों में शेयर भी कर दो ताकि उनकी भी नॉलेज इंक्रीज हो जाए। हाँ ठीक है, लेकिन लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक? चो चलो फिर मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में, अगली क्लास में। वेट करना मेरा, जाना नहीं है कहीं, यहीं पे आना है वापस, ठीक है ना? तब तक अच्छे से इस चैप्टर को रिवाइज करो, और हाँ जो लोग नए हैं वो प्लीज इसको समझने की कोशिश करो आज, ठीक है? नहीं समझ में आता एक बार फिर से वीडियो देखो, और अच्छे से समझने के लिए जो प्रीवियस वीडियो लिंक्स हैं उनको जाके जरूर देखो ताकि आपको चैप्टर स्टार्टिंग से समझ में आ जाए, ठीक है ना? चलो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिए, खुश रहिए, मस्ती कीजिए और बहुत सारी पढ़ाई कीजिए, ठीक है? Bye bye.